आज की क्लास में बेसिकली हम तीन चैप्टर्स को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें पहला है physiographic फैक्टर और दूसरा रहेगा Biotic factors. इसके बाद जो तीसरा चैप्टर आएगा वो आएगा influence of forest over their factors, यानी कि अभी तक हम एक तो पढ़ चुके हैं क्लाइमेटिक फैक्टर, दूसरा देख चुके हैं एडाफिक, और ये तीसरा है physiographic और चौथा आएगा बायोटिक, इन्हें डिस्कस करना है। और अभी तक हम बेसिकली ये देख रहे हैं कि ये चारों फैक्टर्स Forest वेजिटेशन को कैसे इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, कैसे उसे प्रभावित कर रहे हैं। और आज की मैं जो लास्ट वाला चैप्टर अपना आएगा उसे ये देखेंगे कि आखिर Forest जो है वो इन चारों फैक्टर को कैसे प्रभावित कर रहा है। तो अपना इन्हीं तीन मुद्दों पर डिस्कशन करना है, physiographic, बायोटिक और Forest का इन चारों फैक्टर पर इन्फ्लुएंस। तो पहला फैक्टर डिस्कस करते हैं वो है अपना physiographic फैक्टर, यानी कि माउंटेन रेंज का इफेक्ट। इससे पहले तो अपन जो फैक्टर डिस्कस कर चुके हैं क्लाइमेटिक और एडाफिक, इनके साथ ये है कि ये जो Forest वेजिटेशन है उसे सीधे सीधे डायरेक्ट इन्फ्लुएंस करते हैं, डायरेक्ट उस पर इम्पैक्ट देते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम टेम्परेचर की बात करें तो टेम्परेचर सीधा वेजिटेशन को इम्पैक्ट देगा। अगर टेम्परेचर डाउन हो गया, फ्रॉस्ट पड़ गया, कहीं पाला पड़ गया, तो जो वेजिटेशन उसे हार्डी होगी वो बचेगी और जो हार्डी नहीं होगी वो वहाँ निकल जाएगी। धूप है, बरसात है, बाढ़ है या फिर तेज़ हवा है, उसका वेजिटेशन पे सीधा इम्पैक्ट पड़ रहा है। मिट्टी है, उसका सीधा वेजिटेशन पे इम्पैक्ट पड़ रहा है। लेकिन जो अभी अपना चैप्टर जो है physiographic फैक्टर, ये कभी डायरेक्ट इन्फ्लुएंस नहीं करता है। ये वेजिटेशन को डायरेक्ट प्रभावित ना करके ये जो अदर फैक्टर है उनको इफेक्ट करता है और उसके थ्रू ये वेजिटेशन पे इनडायरेक्ट प्रभाव छोड़ता है। फॉर एग्जांपल ये अपना है वेस्टर्न घाट। आप लोगों ने काफ़ी समझ रखा है कि जो अपना वेस्टर्न घाट है वहाँ पर कौन सी रेनफॉल होती है, साउथ वेस्ट मानसून से ओरोग्राफिक। अपने जो साउथ वेस्ट मानसून की जो विंड आ रही होती है काफ़ी भारी होती है, इनमें मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होती है। और जो अपना वेस्टर्न घाट फैल रखा है ये इसके लगभग 90 डिग्री एंगल पे होता है, 90 डिग्री पे इस विंड के डायरेक्शन में, साउथ वेस्ट विंड के डायरेक्शन में। तो ये क्या करता है, विंड को फोर्स कर देता है ऊपर अपलिफ्ट होने के लिए, और इसका रिजल्ट होता है ओरोग्राफिक रेनफॉल। ओरोग्राफिक रेनफॉल आपने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, तीन टाइप की रेनफॉल होती है, जिसमें एक है कन्वेक्शनल, दूसरा ओरोग्राफिक और तीसरा और है। तो यहाँ जो ओरोग्राफिक रेनफॉल, हाँ तीसरी है फ्रंटल रेनफॉल। तो ये जो ओरोग्राफिक रेनफॉल है वो किसकी वजह से हो रही है, ये जो माउंटेन है उसकी वजह से है। और आप समझ सकते हो कि अगर ओरोग्राफिक रेनफॉल होगी तो उसका इम्पैक्ट यहाँ की वेजिटेशन पर पड़ेगा, बिल्कुल पड़ेगा। आपको वेजिटेशन यहाँ पर दिख ही रही होगी, काफ़ी लग्जूरियस वेजिटेशन है।
अगर यहाँ की ये माउंटेन रेंज को हटा दिया जाए तो इसकी कंडीशन कैसी होगी? इस वेस्टर्न घाट के पीछे का जो नासिक वगैरह का रीजन है, जो कि थोड़ा सूखा प्रभावित है, ड्राउट प्रोन एरिया है, जहाँ पर ड्राउट अक्सर कई बार पड़ जाता है। तो ये क्यों हो रही है? क्योंकि जो रेनफॉल है वो एक साइड तो हो रही है, दूसरी साइड नहीं हो पा रही है, यानी कि माउंटेन है वो रेनफॉल को इफेक्ट कर रही है। दूसरा सेम इसी टाइप की कंडीशन हम लोग देख लेते हैं अपने जो हिमालय है उसकी वजह से। हिमालय में क्या होता है कि आपने ये वाला अपना जो नेपाल भूटान का रीजन है, सिक्किम है अपना, इधर से जो साउथ वेस्ट मानसून जा रहा है वो जब ऊपर की तरफ फोर्स करता है, पीछे से धक्का लगता है और जब ऊपर की तरफ चढ़ते हैं तो हिमालय की इस माउंटेन, इस स्लोप पे, मतलब इसका जो नॉर्थ फेसिंग स्लोप है उस पर खूब दर रेनफॉल होती है। यानी कि जो अपना नेपाल भूटान वाला रीजन है, सिक्किम वाला रीजन है, इन्हें काफ़ी अच्छी खासी मॉइस्चर मिल जाती है, लेकिन ये क्रॉस नहीं कर पाते। और जो पीछे तिब्बत या लद्दाख वाला रीजन जो है ये एक टाइप से सूखा प्रभावित रह जाता, उन्हें हमारे यहाँ की जो मानसून है उससे कोई खास फ़र्क नहीं पड़ता, वहाँ तक कि मानसून पहुँचता ही नहीं है माउंटेन की वजह से। तो यहाँ ओरोग्राफिक या Physiographic factor में सबसे पहला जो कैरेक्टर है वो माउंटेन का अरेंजमेंट है, यानी कि जो माउंटेन्स है या ओरोग्राफिक फैक्टर है वो वेजिटेशन को प्रभावित तो करेंगे, लेकिन आखिर ये माउंटेन के कौन-कौन से कैरेक्टर हैं जो प्रभावित करेंगे या इस ये ओरोग्राफी वो कैसे प्रभावित करती है, तो उसके बेसिक पिलर्स के बारे में देखा जाए तो सबसे पहला होता है इनका अरेंजमेंट। अरेंजमेंट में आप अपना जो हिमालय वाला है, वेस्टर्न घाट वाला है, ये एग्जाम्पल काफ़ी आसानी से समझ में आ गया होगा। दूसरा इसमें एक अच्छा एग्जाम्पल है कि अभी सर्दियाँ आने वाली हैं और जो पोलर है अपने यहाँ से कोल्ड जो पोलर विंड है वो इंटर करेंगे। उधर चाइना में यहाँ पर जो है चाइना है, लद्दाख है, यहाँ पर जो जी टेम्परेचर है वो लगभग जीरो डिग्री पे पहुँच गया होगा, कड़ाके की सर्द पड़ रही होगी, रिवर जो है वो फ्रीज हो चुकी होंगी, जबकि अपने यहाँ मस्त चल रही होती है ज़िंदगी। रीजन अपने यहाँ इंटर थोड़ा बहुत ये कोल्ड विंड, कोल्ड विंड जो है वो थोड़ा बहुत इंटर करती है इस रीजन से, लेकिन जो मेजोरिटी है वो अपना जो हिमालय है वो ब्लॉक कर देता है। यानी कि इस साइड से जो कोल्ड, कोल्ड विंड आई वो माउंटेन ने ब्लॉक कर दी, तो उसका इम्पैक्ट हमारे यहाँ नहीं पड़ता है। यानी कि जो माउंटेन है वो लोकल की वेदर को है इस साइड के टेम्परेचर को नहीं गिरने दे रहा है, यानी कि वो उसे बचा रहा है। तो इस टाइप से जो माउंटेन का जो अरेंजमेंट है वो हमारे लिए या लोकल वेदर को इफ़ेक्ट कर देता है और उसके हिसाब से वेजिटेशन इफ़ेक्टेड हो जाती है। दूसरा माउंटेन की बात करें तो इसका अल्टीट्यूड का बात आता है। ये जो है अपने माउंट किलिमंजारो का पिक्चर है।
ये अफ्रीका की जो ट्रॉपिक इक्वेटर जो लाइन है उसकी है। माउंट किलिमंजारो लगभग इक्वेटर पे है। फर्स्ट टाइम पे एक देखने आया था यूरोपियन, यहीं पे जो अपने एक्सप्लोरर होते हैं, तो फर्स्ट टाइम जब वो यहाँ पर आया और उसने देखा यहाँ से कि भाई ये तो ट्रॉपिकल रीजन है, बिल्कुल इक्वेटर के पास है, इक्वेटर की पहाड़ी पे एक पे यहाँ बर्फ़ जमी हुई है। जब ये एक्सप्लोरर वापस यूरोप में गया और उसने बोला कि भाई उसने ऐसी माउंटेन देखी है कि उसके टॉप पे आइस जमी हुई है, तो वहाँ लोगों ने उसे इडियट डिक्लेयर कर दिया। बोला ये सबसे बड़ा बेवकूफ़ है, इडियट है, इसे समझ में नहीं आता कि ट्रॉपिकल में माउंटेन के टॉप पे आइस मिल ही नहीं सकती, ये तो टेम्परेट रीजन में मिलेगी, वो तो ट्रॉपिकल है। तो उसे स्टार्टिंग में बेवकूफ़ डिक्लेयर करके इग्नोर कर दिया गया। बाद में जब कुछ और एक्सप्लोरर आए तब उन्होंने देखा कि नहीं भाई, जिसने पहले बोला था वो सही बोला था, यहाँ पर टॉप पे रियल में आइस है। अब यहाँ पर जो टॉप पे आइस कैसे आ गई, तो ये अपने को सीधा सीधा बताता है किसी भी माउंटेन का अल्टीट्यूड इफेक्ट। जब आप यहाँ सहारा की जो अपना ये अपने क्या है सवाना, अफ्रीकन सवाना जो है, जब आप सवाना से ऊपर की तरफ जाओगे तो आपको क्या क्या मिलेगा। पहले यहाँ पर तो नॉर्मल रेनफॉल है और ये पूरा पूरा सवाना ग्रासलैंड वाला है। धीरे धीरे जब आप ऊपर की तरफ जाओगे तो धीरे धीरे करके जो रेनफॉल है वो थोड़ी बढ़ेगी और पूरा अफ्रीकन वेज जो अपना ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की जो वेजिटेशन है वो मिलेगी। फिर ट्रॉपिकल की जैसे थोड़ा और ऊपर जाओगे, रेनफॉल का जब लेवल थोड़ा कम होना शुरू हो जाएगा, फिर आपको सब ट्रॉपिकल मिलेगी, फिर टेम्परेट मिलेगी, फिर एल्पाइन मिलेगी और लास्ट में कुछ होगी स्क्रब लैंड। जो स्क्रब जो होंगे झाड़ियाँ सी होंगी, क्योंकि वहाँ पर इतनी मॉइस्चर नहीं पहुँच पाती है ऊपाई ऊंचाई पर, क्लाउड इतने ऊपर नहीं पहुँच पाते कि वो वहाँ पर मॉइस्चर दे सके। तो इस केस में वहाँ पर जो वेजिटेशन है वो होती है स्क्रब टाइप की। उसकी स्क्रब टाइप या जीरोफाइटिक होने के पीछे यहाँ की जो वेजिटेशन हाइट पे है वो कैसी होगी, जीरोफाइटिक। जीरोफाइटिक इसके पीछे और भी रीज़न है। ये जीरोफाइटिक केवल इसलिए नहीं है कि इसे मॉइस्चर ही कम है, इसके पीछे एक रीज़न है कि हाइट के साथ साथ जो सोलर रेडिएशन है वो उसका लेवल बढ़ रहा होता है। आप लोगों ने जियोग्राफी में पढ़ रखा होगा कि जैसे अपना ये अर्थ सरफेस है और ये अपना रहा environment, ऊपर से जो सोलर रेडिएशन आ रहा है वो ज़मीन तक आने और रिफ्लेक्ट होने में ये इतने थिक environment से क्रॉस होके जा रहा है। अगर आप यहाँ किसी पहाड़ी पे पहुँच गए हैं तो आपका environment की थिकनेस कम रही, तो जो एटमॉस्फेयर सोलर रेडिएशन को जो एब्जॉर्ब कर रहा था वो उतना नहीं कर पाएगा जितना करना चाहिए। और ऊंचाई के साथ तो एटमॉस्फेयर वैसे भी थोड़ा लाइट होने लगता है, तो ऊंचाई बढ़ने पर सोलर रेडिएशन जो है वो बहुत ज़्यादा होता है।
आपने देखा होगा अक्सर जो हम हमारे जो आर्मी वाले हैं सियाचिन ग्लेशियर में, या कभी आपको भी आईएफएस बनने के बाद गंगोत्री नेशनल पार्क वगैरह घुमाया जाएगा, तब आपको एक टाइप से वाइट पे या तो मास्क लगाएंगे, आपका फेस आपको बांधना होगा, या फिर आप वाइट क्रीम लगाएंगे। पर्पज़ यही होगा कि जो सोलर रेडिएशन आ रहा है, खासकर अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन, ये आपकी आउटर स्किन को बर्न कर देता है। हम लोगों को सर्दी की वजह से वहाँ पता नहीं पड़ता, लेकिन जब आप घूम करके आ जाते हो एक दो दिन, एक दो दिन बाद आपकी जो फेस है वो थोड़ा ब्लैक होने लगता है और जो आपकी आउटर स्किन है वो निकलने लगती है। तब पता पड़ता है कि हाँ कुछ तो हुआ है, हमें समझ में नहीं आया लेकिन वो बर्न हुआ है। तो ये जो सोलर रेडिएशन का सीधा सीधा इम्पैक्ट है, इसे आप यहाँ पर देख सकते हो ऊंचाई के साथ। तो ऊंचाई पे और क्या कैरेक्टर होंगे उन्हें देख लेते हैं कि अल्टीट्यूड के साथ आपको क्या होगा। एक तो प्रेशर है और दूसरा टेम्परेचर। तो प्रेशर और टेम्परेचर ऊंचाई के साथ घटेंगे, लेकिन सोलर रेडिएशन है, विंड की वेलोसिटी, ऊंचाई पे हवाएं बहुत तेज़ चलती हैं। आपने देखा होगा कि अक्सर जो लोग उस पे जाते हैं, अपना माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई करने जाते हैं, तो ऊपर इतनी तेज़ हवाएं होती हैं क्योंकि ऊपर रुकावट नहीं है, कोई जो विंड है उनको कोई ऑब्स्टेकल नहीं है, तो वो बहुत तेज़ी से चल रही होती है। तो अक्सर वहाँ पर कैजुअलिटी हो जाती है क्योंकि विंड जो है वो बहुत तेज़ चल रही होती है ऊंचाई के साथ, तो विंड वेलोसिटी जो है वो हाइट पे बहुत ज़्यादा होती है। अब क्योंकि अल्टीट्यूड है, जैसे जैसे आप जाओगे ये कैरेक्टर चेंज हो रहे हैं, तो इनका इम्पैक्ट पड़ेगा फॉरेस्ट वेजिटेशन पे और उसका इम्पैक्ट पड़ेगा वहाँ की सॉइल पे। मतलब क्लाइमेट और सॉइल चेंज होगी तो उसका इम्पैक्ट सीधा सीधा वेजिटेशन पे पड़ने लगेगा। तो ये क्या इफेक्ट करेंगे, टेम्परेचर है, प्रेशर है, रेनफॉल है, सॉइल फर्टिलिटी, ये सारी चीज़ों को इम्पैक्ट देंगे। तो इनडायरेक्टली अपनी वेजिटेशन बदल रही होगी। अब वेजिटेशन में एक वेजिटेशन जो है जिसे बोल दिया स्क्रब वेजिटेशन या जीरोफाइटिक वेजिटेशन, वो तो आपको समझ में आ गई होगी। दूसरा एक कैरेक्टर ये है कि प्लांट की हाइट और डायमीटर ऊंचाई के साथ साथ देखो प्रेशर बढ़ेगा। सिंपल सी चीज़ है कि प्लांट जितनी उसकी ज़्यादा हाइट हो सकती है वो कब होगी, जब उसको फेवरेबल कंडीशन बहुत अच्छी मिले और उसकी जो स्टेम है उस पर आउटर जो प्रेशर है वो कम हो। आप ऊंचाई के साथ साथ हवा का प्रेशर बढ़ने लगता है, पहली बात। दूसरा, अगर प्लांट की ज़्यादा हाइट है तो उसे मॉइस्चर ज़्यादा चाहिए नीचे से लेके। अगर प्लांट सपोज ये चालीस मीटर का है तो चालीस मीटर तक इसे नीचे से पानी खींच के ले जाना है चालीस मीटर तक, फोर्टी मीटर तक, तो इसको क्या चाहिए, बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए। एक तो इसे पानी की कमी नहीं होनी चाहिए, तो एक वाटर वाला मुद्दा, दूसरा इसे एनर्जी बहुत चाहिए फोर्टी मीटर तक ले जाने के लिए, और तीसरा इसे विंड प्रेशर को झेलना है। ये सारी चीज़ें ऊंचाई पे बढ़ने के साथ साथ एडवर्स होने लगती है, यानी कि ज़्यादा हाइट पे, ज़्यादा हाइट के अगर माउंटेन पे चले जाओ तो वहाँ पर जो सॉइल है उसमें पानी की कमी पड़ने लगती है।
विंड तेज होने लगती है, तो प्लांट की ये लिमिट हो जाती है, वो एक लिमिट से ज़्यादा हाइट नहीं पकड़ पाता है। इसलिए जो वे, जो वैली रीजन है, जो घाटियाँ हैं, वहाँ के प्लांट जो होते हैं उनकी हाइट बहुत अच्छी होती है, जबकि उसी स्पीसीज को अगर किसी प्लांट के मिड में या टॉप पे ग्रो कर दिया जाए तो उसकी हाइट जो है वो छोटी होती, कम होती है। दूसरा इम्पैक्ट होता है फ्लैग ट्री का फॉर्मेशन होना। अक्सर हमें माउंटेन की जो एजेस हैं उन पर फ्लैग ट्री मिल जाते हैं। ये एक अच्छा बेस्ट फ्लैग ट्री का एग्जाम्पल है। अगर सपोज ये कोई वैली रीजन है, अब होता क्या है कि विंड जब इंटर करती है इसमें तो एक टाइम पे कोई वहाँ कोई ऑब्स्टेकल आ गई तो विंड हवा में एकदम तेज़ी से फोर्स करती है और माउंटेन के ऊपर चढ़ती है। अब अगर यहाँ पर कोई वेजिटेशन है, कोई प्लांट है, अगर उसका ऐसा क्राउन है तो इसे इस साइड क्राउन के, एक क्राउन ले लेते हैं, क्राउन, क्राउन की इस साइड की जो मीन्स ब्रांचेज है उन्हें बहुत ज़्यादा इफेक्ट करते हैं, तो ये यूजुअली ब्रेक हो जाती हैं। और जबकि इस साइड का जो क्राउन है वो आराम से ग्रोथ करता रहता है। तो रिजल्ट ये होता है कि इस साइड से प्लांट साफ हो जाता है और पूरा एक ही साइड की ब्रांचेज बची रहती हैं, जैसा कि इसमें हो रहा है। तो इस टाइप से फ्लैग ट्री का फॉर्मेशन हो जाता है। और फ्लैग ट्री कहाँ मिलेंगे हमें? ये जो अपना माउंटेन रीजन है, खासकर उनके माउंटेन टॉप जो होते हैं वहाँ पर अक्सर यही मिलते हैं अपन। एक कैरेक्टर और है, आप अक्सर जब स्पेशली IFS की ट्रेनिंग के टाइम पर जब आप अंदर की साइड जाएं पहाड़ों में, तो वहाँ पर आपको जैसे अपना वीट होता है, वीट गेहूँ ये चावल है, राइस, इसका कल्टीवेशन अपने यहाँ क्या होता है, सिक्स मंथ की क्रॉप है। लेकिन माउंटेन्स में ये क्रॉप वन ईयर के आसपास होती है, एक साल है, डेढ़ साल है, इस टाइप की चलती है, क्योंकि कोल्ड होने की वजह से उनकी जो ग्रोथ रेट है वो काफ़ी कम होती है, बहुत ही स्लो होती है, तो वो काफ़ी ज़्यादा टाइम ले लेती है उसे। तो अदर चीज़ें भी हैं जो माउंटेन की अल्टीट्यूड के साथ यहाँ पर चेंज होंगी, तो उन्हें देख लेना है। फिर एक अपना आप वो पढ़ रखा था माउंटेन पर डिस्ट्रीब्यूशन, जैसे कि पाइनस है, देवदार है, फिर है, ये वाली चीज़ें देख रखी थी कि पाइनस जो रॉक्स वर्ग है वो आउटर हिमालय में है, लोअर रीजन में है। देवदार की जो डोमिनेंस है वो मिडिल मतलब 2000 से 3000 मीटर के आसपास की जो हाइट है उस रीजन में होता है। और सिल्वर फिर है जो 3000 मीटर से ज़्यादा ऊंचाई पर होता है। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। अब देख लेते हैं अल्टीट्यूड के हिसाब से अपने हिमालय वेजिटेशन जो है उसमें भी फ़र्क है। पिछली बार क्वेश्चन आया था कि जो अपना ईस्टर्न हिमालय और वेस्टर्न हिमालय है उसकी वेजिटेशन में क्या डिफरेंस है। तो इसे सिंपल वे में थोड़ा ध्यान दो। अपना ये रहा नक्शा, ये रहा हिमालय। अब होता क्या है कि ये वाला जो ईस्टर्न हिमालय है ये यहाँ से अपना जो बे ऑफ बंगाल है यानी कि समुद्र है, ओशियन है, उसके पास पास में है, उसकी काफ़ी करीब है, जबकि ये वाला जो रीजन है वो काफ़ी डिस्टेंस पे है।
इसका रिजल्ट ये होता है कि जब इधर से पीछे से विंड जब इधर से धक्का मारती है तो यहाँ कुछ ऊंचाई तक आराम से मॉइस्चर मिल जाती है, जबकि उसी ऊंचाई तक मॉइस्चर वेस्टर्न घाट में, ये जो वेस्टर्न हिमालय है उसमें मिलना पॉसिबल नहीं हो पाता है। और ये डिफरेंस जो है वो लगभग एक हज़ार फीट के आसपास का है। तो यही रीज़न है कि जो हमारा ईस्टर्न घाट है उसमें जो सॉरी ईस्टर्न हिमालय जो है उसमें जो अपना टिम्बर लाइन है, यानी कि वो लाइन जिसके ऊपर ट्री ग्रोथ नहीं करते हैं, ये ट्री स्ट्रेस की वजह से उस लाइन के ऊपर या उस रीजन के ऊपर ग्रोथ नहीं कर पाते हैं, फिर इसके बाद स्क्रब वेजिटेशन शुरू हो जाते हैं, तो उसे टी ट्री लाइन या टिम्बर लाइन कुछ भी बोल देते हैं। तो ये जो ईस्टर्न हिमालय है उसमें है ये लगभग सोलह हज़ार फीट पर, जबकि वही बात अगर वेस्टर्न हिमालय की बात की जाए तो ये ट्री लाइन या टिम्बर लाइन हमें पंद्रह हज़ार फीट पे ही मिल जाती है। तो ये लगभग एक हज़ार का जो डिफरेंस है ये हमें साफ-साफ देखने को मिल जाता है ईस्टर्न हिमालय और वेस्टर्न हिमालय में। अब क्वेश्चन इस टाइप का आया था कि इनके बीच में जो वेजिटेशन है उसमें एक टाइप का डिफरेंस पूछा था, अल्टीट्यूडनल डिफरेंस पूछा था हिमालय की वेजिटेशन में। तो अब अल्टीट्यूड में क्या करोगे, देखो कुछ तो कॉमन सी स्पीसीज है, पीडीएफ यानी कि पाइनस देवदार, फिर वो तो इधर भी मिल जाएंगी आपको और वो इधर भी मिल जाएंगी। कुछ स्पीसीज हैं जो मीन्स मेजोरिटी नाइन्टी परसेंट तो दोनों हिस्से में सेम ही है। बस आपको अगर इस टाइप की चीज़ें लिखनी है तो इस बात को याद रखो कि इस रीजन में बम्बू, नॉर्थ ईस्ट रीजन में बम्बू फॉरेस्ट बहुत ज़्यादा डोमिनेंट है, बम्बू और रेटन्स। तो इसमें सीधा सीधा यहाँ के जो नीचे वाला रीजन है उसमें बम्बू को लिख दो। दूसरा क्या है, यहाँ पर अपना जो पाइनस केसिया वगैरह है वो उन्हें सबको लिख दो यहाँ पर। इधर अपने नॉर्मल सी चीज़ें जो अपने साल है, टीक है, बम्बू यहाँ पर भी आएगा, लेकिन एक्चुअल में यहाँ पर बम्बू कम आता है, यहाँ बम्बू ब्रेक वगैरह जब हम फॉरेस्ट क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो वहाँ पर आएंगे ड्राई और मॉइस्ट बम्बू ब्रेक्स। तो यहाँ पर बम्बू और रेटेंस बहुत डोमिनेंट है, यहाँ पर थोड़ा बहुत बम्बू मिल जाएगा अपन को। दूसरा रिमेनिंग स्पीसीज सेम ही रहेंगी, दो चार इधर लिख दो, पाइनस क्वेरकस है, सेड्रस देवदार है, पॉपुलर मैपल वगैरह वगैरह, और ये भी यहाँ पर स्पीसी लिख दो। ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप silviculture system of Indian trees पढ़ोगे उसमें लगभग थर्टी सिक्स स्पीसीज हैं, तो उसमें पाँच छः अपन जो कॉनिफर्स को याद करेंगे, रट्टा मारना पड़ेगा, वही स्पीसीज यहाँ पर चिपका देनी है। नेक्स्ट आएगी अपनी सबसे ऊपर की में, ऊपर के में भी वही स्पीसीज है, रोडोडेंड्रॉन इधर भी मिलेगा, रोडोडेंड्रॉन सिक्किम में भी और रोडोडेंड्रॉन यहाँ पर भी मिलेगा। बस फ़र्क जो है वो आपको एक तो याद रखना है यहाँ बम्बू ब्रेक का, दूसरा यहाँ पर टिम्बर लाइन का, और बहुत बड़ा फ़र्क नहीं है इनके वेजिटेशन में।
बस इसे ये देख लो कि यहाँ पर जो पहला जो रीजन है वो पाँच हज़ार फीट का है, फिर यहाँ पर दस, ये ग्यारह बारह के बीच का बांट देते हैं और फिर पंद्रह सोलह हज़ार फीट के आसपास बांट देते हैं। तो ये ईस्टर्न और वेस्टर्न जो हिमालय है उसका एक डिस्ट्रीब्यूशन आ जाता है। इसके बाद एक और केस है अपना, आपने अक्सर देखा होगा अपना जो अपना वैली ऑफ फ्लावर है, उसमें वैली ऑफ फ्लावर में फ्लावर ही फ्लावर क्यों है, पेड़ क्यों नहीं है? ये बेस्ट एग्जांपल है कि अपने एक हाइट के बाद टिम्बर लाइन ख़त्म हो जाती है और फिर इसके बाद जो मॉइस्चर है या फेवरेबल सीजन है वो बहुत ही सीमित है, बहुत ही लिमिटेड है। वो इतना ज़्यादा नहीं है कि कोई प्लांट ग्रो कर पाए, बट वो हाँ इतना है कि वहाँ पर जो ग्रासेस वगैरह है वो इजीली सर्वाइव कर पाती है। तो ये जो वैली ऑफ फ्लावर है उसके साथ भी वही है कि वो एक उस लाइन के ऊपर है, टिम्बर लाइन के ऊपर है, तो वहाँ ज़्यादा नहीं होते हैं। आपने उत्तराखंड में बुग्याल्स वगैरह पढ़े होंगे, ग्रासलैंड जो है वो उस पर भी यही चीज़ है, वेदनी बुग्याल वगैरह। इसमें अब एक एक्सरसाइज है जो क्वेश्चन है अल्टीट्यूड पर, उन्हें देख लेते हैं। Draw a schematic diagram showing the altitude zonation of forest vegetation. अब इसमें आपको क्या करना था, एक इस टाइप का अल्टीट्यूडनल जोनेशन करना था। दूसरा 2012 में आया था कि ये जो अपना describe the altitudinal variation of flora of eastern और वेस्टर्न हिमालय, तो इस टाइप का एक सीमेटिक डायग्राम का बनाना था। तो आप आराम से इस टाइप की डायग्राम को वहाँ चिपका देते, थोड़ा बहुत लिख करके काम चल जाता है। इसमें देखो ऐसा नहीं कि सब कुछ रट्टा मारना है, एक फैकोलॉजी वाला है, क्वेश्चन को फेंक नहीं होता, किसी को याद नहीं होता कहाँ पर क्या चल रहा है। बस ये है कि यहाँ पर हम बोल देंगे कि यहाँ पर मोइस्ट बम्बू ब्रेक है तो यहाँ पर ड्राई बम्बू ब्रेक है, रिमेनिंग स्पीसीज वही है, हाइट में थोड़ा फ़र्क कर देंगे, बस काम चल जाता है। और ये सिंपल सी चीज़ है, हम लोग जियोग्राफी में कई बार पढ़ चुके हैं, वही क्वेश्चन पूछा था 2019 में इन्होंने। नेक्स्ट अपना फैक्टर आएगा लैटिट्यूड। ओरोग्राफिक में ही डाल रखा है इसे, लेकिन लैटिट्यूड बेसिक कहीं भी देखा जा सकता है। अब हम लोगों को पता होता है कि जैसे हमारा सन है वो इक्वेटर रीजन में अगर जो सोलर रेडिएशन है पर यूनिट एरिया के हिसाब से देख लिया जाए तो उससे सोलर रेडिएशन ज़्यादा मिलता है कंपेयर टू पोलर रीजन, क्योंकि वहाँ पर रेडिएशन का जो एंगल है वो थोड़ा स्कैटर्ड हो जाता है। 45 पे तो जो धूप है वो स्कैटर्ड हो जाती है, जिससे वो पर यूनिट जो फो, जो फोटोन मिलने हैं वो कम होते हैं। तो इसका नेगेटिव या इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, सीधी सी बात है, यहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा होगा, यहाँ का टेम्परेचर कम होगा। यहाँ पर सीधा समझ लो, यहाँ पर जहाँ टेम्परेचर ज़्यादा होगा वहाँ जीरो फाइटिक वेजिटेशन हो जाएगी, और यहाँ पर थोड़ा ठीक ठाक है तो वहाँ पर ग्रीन वेजिटेशन है, और ये अगर बहुत ही ज़्यादा चले चला जाएगा तो वहाँ टेम्परेचर ज़्यादा डाउन हो गया, वहाँ बर्फबारी हो जाएगी। तो ये लैटिट्यूड का भी एक वेरिएशन हो जाता है, और इसे हम कैसे समझ सकते हैं अपनी इस टाइप की पे। अब ये अल्टीट्यूडनल हो गया, और वही अल्टीट्यूड को पहाड़ी को यहाँ पर ले लो, ये अपनी अर्थ हो गई तो अर्थ में ये पोलर आइस वाला ले लो, ये अपना ट्रॉपिकल रीजन है, फिर ग्रास लैंड वगैरह है, यहाँ पर टुंड्रा और टैगा वाले हैं, ये टुंड्रा रीजन है, ये टैगा है।
टैगा फॉरेस्ट या कॉनिफर्स फॉरेस्ट। फिर यहाँ डेसिडुअस आ गया और ये ग्रासलैंड और डेजर्ट वगैरह आ गया। तो इस टाइप का हम अल्टीट्यूड के हिसाब, ये लैटिट्यूड के हिसाब से समझ सकते हैं। नेक्स्ट माउंटेन का एक इफेक्ट और है, वो है इसके स्लोप का। यहाँ इसका एक क्वेश्चन देख लेते हैं, latitude influence the forest type of earth explain. ये क्वेश्चन देख लेना, करने की कोशिश करो, नहीं हो पाए तो फिर सॉल्यूशन तो इसके आप प्रोवाइड करवाई जाएंगे। स्लोप का देख लेते हैं कि angle between the land surface and horizontal plane. Slope का ये तो डेफिनेशन हो गई, पर्पज़ ये कि कभी इस टाइप का क्वेश्चन लिखना पड़े तो आप सीधा सीधा लिख पाओ। अब स्लोप के साथ क्या है, कोई भी माउंटेन अगर है तो उसमें उसके स्लोप के तीन फेस हो सकते हैं। एक तो वो फेस है जहाँ से जो सॉइल है वो इरोड हो रही है, जैसे ये वाला रीजन। दूसरा है जिससे सॉइल गिर रही है, या इसका इधर की टॉप जिससे सॉइल गिर रही है। दूसरा है ये वाला रीजन जिसे बोलते हैं फ्री फेस रीजन। ये वो रीजन होता है जिसे ना तो कोई फ़ायदा होता है ना घाटा होता है। तीसरा होता है नीचे का टेलस रीजन, या नीचे का जो यहाँ पर ये डिपॉजिट हो रहा है, तीसरा रीजन। तो इस टाइप से हम बोल सकते हैं कि एक है डेनुडेशन स्लोप जहाँ से ये इरोजन हो रहा है, दूसरा ट्रांसपोर्टेशन और तीसरा एक्यूमुलेशन। तो स्लोप के यहाँ तीन टाइप हो सकते हैं। ये पढ़ने का केवल एक ही पर्पज है कि इस चीज़ की बातों को समझ लो, इस पर कोई क्वेश्चन आने वाला नहीं है। स्लोप के जो इम्पैक्ट हैं वो क्या हो सकते हैं, अक्सर हम हिमालय में देखते हैं लैंडस्लाइड हो गई, सॉइल क्रीपिंग है, सॉलिफ्लेक्शन है, ये सारी चीज़ें वहाँ चलती रहती हैं। सॉलिफ्लेक्शन को थोड़ा समझ लेते हैं, शब्द अच्छा है और कई बार थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन कर देता है। यहाँ पर क्या है, जैसे ये लैंडस्लाइड में क्या हुआ कि ज़मीन एक साथ खिसक जाती है। अब सॉलिफ्लेक्शन में भी यही होगा, सॉली मतलब सॉलिड, फ्लेक्शन मतलब बहना। यहाँ होता क्या है कि ज़मीन जो है वो इस टाइप की एकदम सरकती नहीं है। यहाँ ज़मीन में मॉइस्चर बहुत ज़्यादा मिल जाती है और धीरे धीरे जो मिट्टी है वो बहुत हद से ज़्यादा ढीली हो जाती है। और ये एकदम इस टाइप की जो लैंडस्लाइड होती है उस टाइप की स्लाइड ना होके ऐसी ऐसे बहती है जैसे कि बहुत ही गाढ़ा जो अपना ऑयल होता है बहुत ही ज़्यादा डेंस हो, या आपने समझा होगा कि जैसे अपना वोल्केनो है, वोल्केनो का जो लावा खिसकता है, बस लावा की स्पीड थोड़ी ज़्यादा होती है, इसकी स्पीड थोड़ी कम होती है। ऐसे समझ लो कि एक घंटे में एक मीटर या एक घंटे में कुछ सेंटीमीटर, लेकिन सॉइल धीरे धीरे करके इस टाइप से नीचे को खिसकती है, उसे बोलते हैं सॉलीफ्लेक्शन, यानी कि सॉइल फ्लड की तरह मूव करती है। इसी से जुड़ा, माउंटेन से जुड़ा एक चीज़ और है, वो है इसका एस्पेक्ट और एक्सपोजर, जो लास्ट है। इन इन शब्दों का मतलब समझ लो, सीधी सीधी सी बात है उसमें कि कोई माउंटेन की जो नॉर्थ फेस है या साउथ फेस है, सोलर से किस डायरेक्शन के हिसाब से है, उसका इम्पैक्ट पड़ता है।
अगर आप माउंटेन रीजन में जाएं, हिमालय में जाएं, तो हमारे कॉमन से दिमाग में एक बात जाती है कि देखो हमारे यहाँ मानसून किस साइड से आता है, इस बात को ध्यान दें जो बता रहा हूँ। ये अपना हिमालय है, तो हमारे हमें हम लोगों को ये लगता है कि जब मानसून इधर से जा रहा है तो हमारा जो हिमालय है इधर से जब जा रहा है, इसका ये नॉर्थ फेस, ये नॉर्थ फेस है और ये है साउथ फेस, ये नॉर्थ पोल की तरफ और ये साउथ पोल की तरफ। तो हमें ये लगता है कि साउथ साइड से क्योंकि मानसून जा रहा है तो इस साइड से मानसून जा रहा है तो इस फेस पे मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होगी, तो जो वेजिटेशन है वो इसी फेस पे होगी। और ये जो नॉर्थ फेस है यानी कि जो ऊपर की साइड नॉर्थ पोल की साइड की है, इस पे वेजिटेशन नहीं होगी। तो माउंटेन में कभी भी आप घूमने जाओ ना, पहाड़ियों इस टाइप की मिलती है, तो हमें ये लगता है कि ये नॉर्थ साइड है और ये साउथ साइड है, सॉरी ये साउथ साइड है और ये नॉर्थ साइड है, ऐसा फील होता है। लेकिन एक्चुअल इसके विपरीत है, एक्चुअलिटी इसके अपोजिट है। होता क्या है कि यस बिल्कुल सही है कि जो अपना साउथ फेस है उस साइड बहुत ज़्यादा रेनफॉल मिलती है, रेनफॉल तो बहुत ज़्यादा हैवी है, बहुत ज़्यादा हैवी है साउथ वेस्ट अपना जो मानसून आता है उसकी वजह से। लेकिन होता क्या है कि सोलर रेडिएशन भी यहाँ पर बहुत हैवी है, इसकी वजह से यहाँ जितनी ज़्यादा मॉइस्चर मिली उतनी ही ज़्यादा मॉइस्चर यहाँ से उड़ भी गई। तो यहाँ पर जो नेट गेन है वो बहुत कम होता है compare to north face. North face पे मॉइस्चर बहुत ही कम मिली, लेकिन सोलर रेडिएशन उससे भी कम है। तो इसका नेट रिजल्ट ये होता है कि वहाँ पर वेजिटेशन को मॉइस्चर अवेलेबिलिटी बहुत अच्छी होती है, इसलिए वहाँ पर वेजिटेशन वो लग्जरियस वेजिटेशन होती है। इसलिए जब आप पहाड़ों में जाएं, अगर हिमालय के पहाड़ों में जाएं और आपको इस टाइप की पहाड़ियाँ दिखें, तो आप समझ सकते हो कि ये वाला जो फेस है ये नॉर्थ है और ये वाला जो फेस है ये साउथ है, ठीक है। तो यहाँ पर यही सारी चीज़ें हैं। अब इस पर एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं और अपना जो चैप्टर है physiographic factor ये यहाँ पर ख़त्म हो जाते हैं। क्वेश्चन है the configuration of land surface has an impact on local climatic condition और विंड मूवमेंट। तो इसमें वो जो रिमेनिंग चीज़ है उस पर कमेंट करने का बोला गया। तो आप कैसे करोगे कि लैंड सरफेस जो है वो कैसे लोकल वेजिटेशन और विंड मूवमेंट को, यानी कि लोकल क्लाइमेट और विंड मूवमेंट को कैसे इम्पैक्ट करता है। तो उसे आप लिख सकते हो कि जो माउंटेन अरेंजमेंट है उसका लैटिट्यूड अल्टीट्यूड है, माउंटेन की पोजीशन है, वो चीज़ें इफेक्ट करेंगी। माउंटेन की पोजीशन और उसका अरेंजमेंट और माउंटेन की वेड्थ। अगर कोई पतली सिंगल माउंटेन है वो इतनी नहीं करेगी, जबकि हिमालय में क्या तीन तीन चार चार माउंटेन एक साथ रेंज में गई हैं, तो अगर एक से कुछ बादल आकर इंटर भी कर जाते हैं तो दूसरी उसे रोक लेती है। तो इस टाइप से उस पर ज़्यादा इम्पैक्ट चला जाता है।
फिर यहाँ पर discuss briefly about topographic feature influence vegetation के टोपोग्राफिक फीचर जो है वो वेजिटेशन को कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं उसके बारे में अपन को डिस्कस करना था। यहाँ अपना ये वाला चैप्टर है वो एंड हो जाता है। अब अगला चैप्टर आएगा अपना Biotic factors. इस पर बेसिकली हम तीन मुद्दों पर डिस्कस करेंगे, यानी कि हमारा जो Forest है उसको किस टाइप के फैक्टर जो इन्फ्लुएंस करेंगे वो खुद ही लिविंग थिंग है, खुद ही बायोटिक थिंग्स हैं। तो वो कौन करेंगे? एक तो पेड़ को दूसरे पेड़ करेंगे, दूसरे क्या कर सकते हैं, दूसरे जंगली जानवर, और तीसरा इंसान। तो इस टाइप से बेसिक तीन थिंग्स हैं या तीन चीज़ें हैं, तीन ऑब्जेक्ट हैं जो हमारे Forest को इफ़ेक्ट करेंगे। इन्हें एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम ये जो प्लांट से प्लांट के बीच का जो इंटरेक्शन है, यानी कि Forest में एक प्लांट दूसरे प्लांट से कैसे इफ़ेक्ट करता है, उस मुद्दे को डिस्कस करेंगे। यानी कि एक पेड़ से दूसरे पेड़ के बीच के रिलेशन। जनरली प्लांट के बीच में तीन टाइप के रिलेशन होते हैं, एक है पैरासाइटिक, दूसरा है कॉम्पिटिटिव और तीसरा है सिम्बायोटिक। ये जो पैरासाइटिक और कॉम्पिटिटिव है ये कहीं ना कहीं थोड़ी नेगेटिव टाइप के हैं, जहाँ एक दूसरे के प्रति कंपटीशन हो रहा है, एक दूसरे के प्रति लड़ मर रहे हैं। किस लिए? क्योंकि इन्हें चाहिए लाइट, वाटर, मिनरल्स और जगह, स्पेस चाहिए, रोटी, कपड़ा, मकान। इसी के लिए ये वन प्लांट या वेजिटेशन है वो अनदर से इस टाइप से इंटरेक्ट कर रही है नेगेटिवली। सेकंड ये अपना आ जाता है सिम्बायोटिक, जिसमें एक दूसरे को एक टाइप से सपोर्ट करेंगे। हाँ, उसमें सिम्बायोटिक के अदर चीज़ें भी हो सकती हैं, जिसमें मीन्स एक टाइप से कॉपरेशन चल रहा है या थोड़ा बहुत अलग टाइप का रिलेशन हो सकता है। यहाँ पर जो अपना ये एपीफाइट और क्लिम्बर्स अलग चीज़ें हैं, ये सिम्बायोटिक का पार्ट नहीं है। तो यहाँ पैरासाइटिक में हम देख लेते हैं, जैसे कि अपना सबसे बेस्ट एग्जांपल होता है कस्कुटा, कस्कुटा रिफ्लेक्सा या डोडर। इसे आप लोगों ने कई बार पढ़ रखा होगा। इसमें अक्सर ये जो दूसरे प्लांट्स हैं उनके ऊपर ग्रो कर जाता है और इसकी जो रूट्स हैं, यानी कि जो प्लांट्स हैं उसके जो मीन्स स्टेम है उससे कुछ ऑर्गन निकलते हैं जिन्हें बोलते हैं हॉस्टोरिया। ये हॉस्टोरिया इस मेन प्लांट से बिल्कुल अटैच हो जाते हैं और जो वाटर चाहिए, मिनरल्स चाहिए, वो इस मेन प्लांट से अब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो इस टाइप से ये जो डोडर होता है ये टोटल स्टेम पैरासाइट है, इसका ज़मीन से कोई कनेक्शन नहीं है। ये जिस प्लांट के ऊपर ये चढ़ जाता है उसे पूरा चूस डालता है, उसे पूरा कंज्यूम कर डालता है। तो एक टाइप से ये पैरासाइटिक रिलेशन है। अब इस पैरासाइटिक रिलेशन में अदर रिलेशन भी बन सकते हैं, जैसे कि ये जो पैरासाइट है वो पार्शियल स्टेम पैरासाइट है या टोटल स्टेम पैरासाइट है। पार्शियल में जैसे कि एक लोरेंथस आ जाता है, नॉर्थ इंडिया में अक्सर प्लांट के ऊपर आपको इस टाइप का मिल जाएगा लोरेंथस, या फिर आपको विस्कम और आर्सीथोबियम मिल सकता है, वो भी इस टाइप के पार्शियल है। मीन्स वो देखो आप विस्कम और आर्सीथोबियम को देखोगे तो ये दोनों के दोनों ग्रीन है, यानी कि ये फोटोसिंथेसिस तो खुद कर लेते हैं, यानी कि खाना तो खुद बना लेते हैं, लेकिन इन्हें चाहिए वाटर मिनरल्स, और ये ज़मीन पे है नहीं तो ये वाटर और मिनरल्स प्लांट से ले लेते हैं, लेकिन फूड खुद बना लेते हैं। वहाँ से ही अपना पानी और आटा ले लेते हैं, रोटी खुद बना लेते हैं। जबकि जो अपना डोडर था कस्कुटा, उसके पास कुछ नहीं था, उसके पास क्लोरोफिल भी नहीं था, तो फिर वो डायरेक्ट फूड भी उठा लेता था। यहाँ ये इस टाइप के जो रिलेशन है, जैसे कि टोटल पैरासाइट कौन है, पार्शियल पैरासाइट कौन है, पार्शियल रूट पैरासाइट कौन है, ये पार्शियल स्टेम है और ये पार्शियल रूट। पार्शियल रूट में आता है अपना सेंटेलम एल्बम। ये आईएफएस वालों के लिए कोई इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है, या बोल सकते हो कि ये जो अपना Biotic factor वाला जो चैप्टर है ये एक समझने के लिए काफ़ी है, क्योंकि इसमें कई कुछ फुटर पॉइंट मिल जाते हैं। इससे बहुत ज़्यादा रिटन एग्जाम में बहुत कुछ लिखने को आने वाला है नहीं, ऐसे कोई क्वेश्चन आते नहीं है। जो इसमें एमसीक्यू वाले भी एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए थोड़ा बहुत मतलब का आ जाता है ये। नेक्स्ट अपना इसी में आएगा, जैसे प्लांट टू प्लांट इंटरेक्शन में जो अपना सिम्बायोटिक है उसको देख लेते हैं। सिम्बायोटिक में अपन माइकोराइजल जो रिलेशन था उसे देख चुके हैं। दूसरा नाइट्रोजन फिक्सिंग, फिक्सिंग के लिए जो राइजोबियम था, ये जो फ्रैंकिया कर रहा था कैजुराइना में फ्रैंकिया कर रहा था, उसको हम देख चुके हैं। ये दोनों को देख चुके हैं, ये माइकोराइजा भी हो चुका है। फिर आता है एपीफाइट। एपीफाइट का मतलब होता है कोई प्लांट दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो कर जाए। एपीफाइट में ये जो प्लांट है, जैसे कि वेंडा है, ये एक दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो कर गया है, लेकिन ये इस प्लांट के ऊपर केवल अटैच है, ये उससे ना ही न्यूट्रिएंट ले रहा है ना ही मिनरल्स, कुछ नहीं ले रहा है, ये उससे कुछ एब्जॉर्ब नहीं चाहिए, बस ये केवल उसके ऊपर चढ़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि ये जनरली ऐसे एरिया में ग्रो कर रहा है जैसे ट्रॉपिकल रेन Forest एरिया, वहाँ ज़मीन तक रेनफॉल मतलब मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है और लाइट पहुँचती नहीं है। तो ऐसे छोटे-मोटे जो प्लांट है अगर वो ज़मीन पे उग गए तो उन्हें लाइट मिलने वाली है नहीं, तो सर्वाइव कर नहीं पाएंगे। तो ये क्या करते हैं, एक टाइप से अडाप्टेशन है कि ये किसी दूसरे प्लांट के जो टॉप वाले पार्ट है, जो ब्रांचेज हैं, जो कि सरफेस यानी कि एयर में थोड़ा पास में है, एयर के पास है, वहाँ पर ग्रो कर जाते हैं, जिससे उन्हें लाइट भी मिल जाती है और वो केवल अब वहाँ है, बकाया की चीज़ें सब वो खुद कर रहे हैं। जैसे पानी की बात की जाए कि इन्हें वाटर और मिनरल्स कहाँ से मिलेगा, तो इनके पास कुछ इस टाइप की रूट होती हैं जिन्हें बोलते हैं एरियल रूट्स। तो ये एयर में जो मिनरल्स हैं और जो वाटर है उसे एब्जॉर्ब करके काम चला लेते हैं, लेकिन ये पैरासाइट नहीं है। अगर पैरासाइट होते तो ये प्लांट जो है जिसके ऊपर ये चढ़े हुए हैं, जिसके ऊपर ये होल्ड कर रखा है, उसी से लेते, ना कि एयर से। तो एपीफाइट का मतलब होता है, एपी मीन्स अबव, फाइट का मतलब प्लांट है, ये दूसरे प्लांट के ऊपर चढ़ गए हैं। इसी में एक आते हैं क्लिम्बर। क्लिम्बर का भी मतलब होता है किसी के ऊपर क्लिम्ब करना, चढ़ना, लेकिन क्लिम्बर के साथ ये कैरेक्टर है कि ये ज़मीन से अटैच है, यह भी एक टाइप से अडेप्टेशन है। अडेप्टेशन किस टाइप का, कि जैसे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट एरिया है, अब वहाँ पर इतनी ज़्यादा जो वेजिटेशन है वो लगभग फोर फाइव लेयर की कैनोपी होती है। अब ग्राउंड लेवल पे लगभग धूप पहुँच नहीं पाती है, तो अब ऐसे छोटे मोटे प्लांट हैं वो तो इस टाइप के कंपटीशन में सर्वाइव कर ही नहीं सकते। तो उन्होंने अपने आप को एक टाइप से अडप्ट कर लिया इस environment के हिसाब से। वो क्या करते हैं, उन्होंने किसी स्टेम जैसा, ट्री जैसा स्टेम डेवलप ना करके एक पतला सा डेवलप किया और वो जल्दी से किसी दूसरे प्लांट के ऊपर चढ़ जाते हैं और चढ़ के आराम से जाके उसके टॉप पे जा कर के हा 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 टॉप पे पहुंच करके मस्त फैल जाते हैं। तो एक टाइप से क्या है कि ज़मीन से उनके पास मॉइस्चर है, मिनरल्स है, वो मिल ही रहा है और प्लांट के टॉप पे पहुंच करके उन्हें आराम से धूप मिल जाती है। तो ये रहे क्लिम्बर। तो थोड़ा इनका बेसिक समझ लो कि एपीफाइट क्या है, लाइनाज क्या है, सिम्बायोटिक रिलेशन क्या है। इनका एक लिमिट से ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट नहीं है IFS में। बस ये है कि कभी कोई क्वेश्चन इधर उधर मूव कर गया तो आपको फुडर पॉइंट मिल जाते हैं लिखने के लिए। अब ये तो रहा अपना प्लांट से प्लांट के बीच का इंटरेक्शन। अब प्लांट और एनिमल के बीच में क्या इंटरेक्शन हो सकता है, वो निगेटिव और पॉजिटिव दोनों ही हो सकता है। जैसे अब उन अक्सर होता है सीड और पोलन ग्रेन के डिस्पर्सल में, अगर पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ही होंगे। पॉजिटिव में देख लो कि एक सीड डिस्पर्सल में काम कर रहा है तो जू चोरी हो गया, पोलन डिस्पर्सल में काम कर रहा है तो जू फ्ली हो गया। निगेटिव में क्या होगा, परक्यूपाइन है, ये गया कोई प्लांट लगा था, उसकी जड़ें जो थी, रूट्स जो थी, उन्हें खा करके आ गया, यानी कि इसने प्लांट को डैमेज पहुंचा दिया। आप इंसेक्ट पेस्ट का समझते हो कि कोई कीड़ा है, इंसेक्ट है, उसने किसी प्लांट पर अटैक किया और उसे डैमेज कर दिया। फॉरेस्ट पैथोलॉजी जब पढ़ोगे, फॉरेस्ट एंटोमोलॉजी पढ़ोगे, तो वहाँ पर जो इंसेक्ट है जो प्लांट को कहीं ना किसी भी तरह से डैमेज पहुँचा रहा होता है, तो वो एक टाइप से प्लांट का एनिमल के साथ या इंसेक्ट के साथ क्या हो गया, नेगेटिव इंटरेक्शन। सिमिलरली हमारा प्लस नेगेटिव इम्पैक्ट होता है ह्यूमन बीइंग के साथ। अब प्लस इंटरेक्शन, पॉजिटिव इंटरेक्शन तो आप जानते हो कि ह्यूमन बीइंग प्लांट के साथ कैसे पॉजिटिवली इंटरेक्ट करते हैं, हम उन्हें प्रोटेक्ट करते हैं, हम उन्हें लगाते हैं, रिफॉरेस्टेशन, एफॉरेस्टेशन वगैरह करते हैं, ये सारी चीज़ें आप समझते हो। नेगेटिव भी जानते हो कि हम फॉरेस्ट को काट देते हैं, इलीगल फिलिंग करते हैं, माइनिंग कर रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, फॉरेस्ट फायर कर रहे हैं, ग्रेजिंग, लॉपिंग वगैरह कर रहे हैं, ये हमारे नेगेटिव हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये जो हमारे इंटरेक्शन है इनके बारे में आपने ज़्यादा नहीं पढ़ा है, इन्हें समझना है और एक्सप्लोर करना है, तो टेंशन मत लो। धीरे धीरे जब अपना सिलेबस आगे बढ़ेगा, ये जब अपना फॉरेस्ट प्रोटेक्शन आएगा, तो इन्हीं चीज़ों पर पूरा डिस्कस करना है। ये deforestation, illegal felling, forest fire है, यही लगभग दो दो तीन तीन पेज का जो है लगभग पंद्रह पंद्रह बीस बीस मिनट कंज्यूम करेंगे अपने, तो धीरे धीरे ये चलते रहेंगे। बस एक बेसिक आइडिया बना लो जिससे अपने पास फुडर लिखने को।
अब इसका लास्ट देख लेते हैं, इसकी एक्सरसाइज जो इस पर आए हुए क्वेश्चन है। इसे explain the eco physiological factor that more concern to silviculturist. इसे पहले वीडियो में भी डिस्कस किया गया था कि ऐसे कौन-कौन से इकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं जिन्हें एक सिल्वीकल्चरिस्ट को ध्यान देना चाहिए। तो इसमें कौन-कौन से हो सकते हैं, क्लाइमेटिक, क्लाइमेटिक फैक्टर में बहुत सारे जो आ गए थे, जैसे सोलर रेडिएशन है, रेनफॉल है, फ्लड है, मॉइस्चर है, ये सारी चीज़ों को। एडेफिक, मिट्टी कितनी, किस टाइप की मिट्टी है, मिट्टी में राइजोबियम है या नहीं है, मतलब एडेफिक वाले में। माइकोराइजा वाली उन सारी चीज़ों को ध्यान देना पड़ता है। टोपोग्राफिक, वहाँ की हिल कैसी है, स्लोप है, प्लेन है, वहाँ की स्लोप के हिसाब से लोकल वेदर कैसी है, उन सारी चीज़ों को देखना है। और बायोटिक, बायोटिक क्यों, आपको ये भी देखना होता है कि वहाँ के लिविंग थिंग कैसी है। सपोज वहाँ पर एलिफेंट का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है, आप वहाँ पर बम्बू प्लांटेशन करके चले गए, बोला बिल्कुल मस्त है बम्बू के लिए एरिया, और आप करके चले गए, दूसरे दिन वहाँ पर एक झुंड आ गया एनी एलिफेंट का और वो पूरा कंज्यूम करके चले गए, तो आपको कोई फ़ायदा नहीं पड़ा, पूरी प्लांटेशन फेल हो गई, प्रोजेक्ट ही फ्लॉप हो गया आपका। तो ये सारी चीज़ों को सिल्वीकल्चरिस्ट को देखना पड़ता है कि कोई वेजिटेशन है या कोई प्लांटेशन है, उसके सक्सेस के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, इस टाइप के कौन-कौन से physiographic factors हैं जिन पर उसे देखना पड़ता है। तो ये जैसे क्वेश्चन रहा। अब आपने अभी तक जो पढ़े चारों फैक्टर, उन चारों फैक्टर को यहाँ निचोड़ लगता है, एक साथ सभी कंबाइंड फॉर्म में यहाँ पर लग रहे होते हैं। इसके साथ जब हम आगे पढ़ेंगे तो धीरे-धीरे कुछ ऐसे फैक्टर और मिलेंगे जिन्हें आप इसमें ऐड कर लोगे। तो इस टाइप से आपका ये क्वेश्चन है वो समय के साथ विथ टाइम पास इनरिच होता रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पर है क्वेश्चन जैसे what are the ecological aspect for selecting the tree species, कि किसी ट्री स्पीसीज को सिलेक्ट करने के लिए क्या हमें इकोलॉजिकल एस्पेक्ट की ज़रूरत है। इस क्वेश्चन को एक थोड़ा ध्यान दे लो, यहाँ ज़्यादा डिस्कस करने की मुद्दा नहीं है। जब चॉइस ऑफ स्पीसीज पढ़ेंगे लगभग अगले एक दो दिन में आ जाएगा, आ, जो Silviculture में या लास्ट में लगभग मिड में आता है चॉइस ऑफ स्पीसीज। जब हमें कहीं प्लांटेशन करना होता है तो हमें एक सुटेबल ट्री स्पीसीज को सिलेक्ट करना होता है। तो इसमें उसी से रिलेटेड एक्चुअल में ये क्वेश्चन है, लिंक क्वेश्चन है कि हमें ऐसे कौन-कौन से इकोलॉजिकल एस्पेक्ट को देखना होता है किसी ट्री स्पीसीज को सिलेक्ट करने के लिए। क्योंकि जब हम किसी ट्री स्पीसीज को सिलेक्ट करते हैं, फॉर एग्जांपल कल राजस्थान गवर्नमेंट बोलती है कि भाई हमें सेल्फ रिलायंट होते हैं होना है, खासकर जैसे अभी हमारे पास जो पेपर इंडस्ट्री है तो हमें इंडोनेशिया से बहुत एक बल्क में पेपर को इंपोर्ट करना पड़ता है। कल हम ये बोलते हैं, मोदी जी बोलते हैं कि हमें पेपर में सेल्फ रिलायंट होना है, हम अपने देश की ज़रूरतों के हिसाब से पेपर का प्रोडक्शन खुद करेंगे और प्लांटेशन वर्क को स्टार्ट कर देते हैं। और राजस्थान गवर्नमेंट बोलती है कि पेपर जो है वो हम पॉपुलर की प्लांटेशन करेंगे राजस्थान के डेजर्टिक एरिया में। बोला बहुत बड़ा डेजर्ट का है पड़ा हुआ है हमारे पास, बहुत बड़ा एरिया है, उसमें पॉपुलर की प्लांटेशन कर देंगे। तो ऐसा थोड़ी है कि तुम डेजर्ट में पॉपुलर लगा दोगे।
आपको डेजर्ट की टेम्परेचर देखना पड़ेगा, वेदर देखना पड़ेगा, बहुत सारे फैक्टर होते हैं, उसके हिसाब से ही आप स्पीसीज को सिलेक्ट कर पाते हो। तो यहाँ जो सिलेक्शन के लिए जो क्राइटेरिया है, जहाँ सॉइल वाले फैक्टर है, इकोलॉजिकल फैक्टर है, क्लाइमेटिक फैक्टर है, इन सारी चीज़ों को जिन्हें हम डिस्कस करते हैं, जो इसके स्टेक होल्डर हैं, एक स्पीसीज को सिलेक्ट करने के लिए बहुत सारे स्टेक होल्डर हैं, उनमें एक होता है अपना इकोलॉजिकल एस्पेक्ट। तो ये यहाँ पर जो जैसे इकोलॉजी का मतलब जैसे एक प्लांट के साथ दूसरे जो लिविंग थिंग्स है उनका किस टाइप से इंटरेक्शन हो रहा है, उन सारी चीज़ों को। तो ये क्वेश्चन धीरे धीरे आपको एनरिच होगा। अभी बस एक समझ लो कि क्या मुद्दा चल रहा है, उससे ये कहीं ना कहीं लिंक हो रहा है।
आता है यहाँ पर।
Influence of forest on their environment. अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा, सबसे पहले आया था अपना क्लाइमेटिक फैक्टर, फिर आया एडेफिक, आज की वीडियो की स्टार्टिंग में पढ़ा था हमने physiographic और बायोटिक। और बेसिकली देखा ये था कि ये चारों फैक्टर्स जो Forest है अपना, उसको कैसे इन्फ्लुएंस कर रहा है, उसे कैसे इफेक्ट कर रहा है। इस चैप्टर में बेसिकली इसका उल्टा करना है कि आखिर जो हमारा Forest है वो इन चारों फैक्टर को कैसे इफेक्ट कर रहा है। अगर हम किसी नेचुरल Forest की बात करें, अगर कहीं आप नेचुरल एरिया में जाओ तो एक प्लेन यानी कि एक अगर क्लीन सरफेस एरिया है, जैसे कि कोई ओपन सरफेस एरिया है जहाँ कोई वेजिटेशन नहीं है, उसके कंपेयर में अगर हम इस Forest को देखें तो इसमें हमें क्या देखने को मिलेगा। सबसे पहला कैरेक्टर देखने को मिलता है कि यहाँ की जो कैनोपी है वो बिल्कुल ब्रेक नहीं है। अगर आप टॉप से ऊपर से नीचे देखोगे तो आपको ज़मीन का जो सरफेस है वो कहीं दिखने वाली ही नहीं है। अगर ऊपर से आपने रेन का ड्रॉप भी डाला, ऊपर से दो बाल्टी पानी भी डाल दिया, तो वो भी ऐसा नहीं है कि सरफेस तक आराम से पहुंच जाए, क्योंकि यहाँ कैनोपी के डिफरेंट लेयर्स होंगी। जैसे एक लेयर यहाँ पर होगी, दूसरी लेयर यहाँ पर हो सकती है, तीसरी और नीचे होगी, चौथी उसके नीचे होगी। तो यहाँ इस टाइप से कैनोपी की डिफरेंट लेयर्स होगी, जो आपका जो वाटर ऊपर से गिरा है या रेनफॉल है उससे डिफरेंट लेवल पे फिल्टर करेंगे, जिससे जो रेनफॉल या जो प्रिसिपिटेशन है उसकी स्पीड घट जाती है। सोलर रेडिएशन तो कई बार नीचे जो ट्रॉपिकल रेन Forest होते हैं उनमें जो बेस होता है वहाँ अंधेरा हो जाता है, क्योंकि वहाँ तक सोलर रेडिएशन पहुँच ही नहीं पाता है। अगर विंड की बात की जाए तो विंड इस टाइप के डीप Forest में इंटर करने का उनका कुछ पर्पज बचता ही नहीं है। पर पर्पज क्या, अगर विंड उसके अंदर इंटर कर गई तो वो चलती ही नहीं है। यानी कि इस टाइप के Forest में आपको विंड ऐसा लगता ही नहीं कि वहाँ कोई विंड एग्जिस्ट करती, क्योंकि विंड का ब्लो होना लगभग इम्पॉसिबल हो पाता है, ऑब्स्टेकल बहुत ज़्यादा है। और क्या है आपको पता है, लॉन्ग वेव और शॉर्ट वेव रेडिएशन हमने क्लाइमेटिक फैक्टर में पढ़ा था, जहाँ पर फ्रॉस्ट वाले कंडीशन में कि अगर हमारी जो अर्थ सरफेस है, सोलर रेडिएशन आता है कौन सा, शॉर्ट वेव, और हमारी जो अर्थ ऊपर भेजती है वो है लॉन्ग वेव रेडिएशन। अब अगर सरफेस के ऊपर ये वेजिटेशन की कवर हो जाए तो क्या होगा, इस टाइप की फॉरेस्ट वेजिटेशन से जो ऊपर से सोलर रेडिएशन से जो शॉर्ट वेव रेडिएशन जो आ रहा था वो कभी अर्थ सरफेस तक पहुँच नहीं पाता है। और अगर earth long wave radiation emit भी करती है तो वो कभी ऊपर जा नहीं पाता, क्योंकि वो जैसे ही ऊपर की तरफ जाता है ये जो अम्ब्रेला है ये चार पांच लेयर का कैनोपी का, ये उसे एब्जॉर्ब कर देता है, ये उसे इफेक्ट कर देता है। तो इस टाइप से ये जो कैनोपी का जो एक अनब्रोकन जो एक लेयर बन जाती है वो एक अपने आप में एक पूरा माइक्रो क्लाइमेट बना लेती है और ये इफेक्ट करेगी अपने फैक्टर्स को। दूसरा क्या होता है, न्यूट्रिएंट रिसाइकलिंग। एक भयंकर वाली मैकेनिज्म है। प्लांट दो टाइप से न्यूट्रिएंट साइक्लिंग करते हैं, एक है इंटरनल न्यूट्रिएंट साइक्लिंग और दूसरी है एक्सटर्नल न्यूट्रिएंट साइक्लिंग। इंटरनल क्या है, आप देखोगे कि प्लांट जो है उसकी पुरानी पत्तियां हैं वो समय के साथ पीली पड़ जाती हैं और पीली पड़ने के बाद गिर जाती हैं। तो जब वो हरी थी तो ऑब्वियसली उनके अंदर कुछ टाइप के मिनरल्स होंगे। जब वो पीली पड़ जाती हैं तो वो मिनरल्स कहाँ जाते हैं? तो प्लांट क्या करता है कि जब कोई लीफ जिसकी जो लाइफ है वो कंप्लीट हो गई तो उससे जो न्यूट्रिएंट है उन्हें सक कर लेती है, वापस ले लेती है और उसे उस रीजन में भेज देती है जो न्यू लीफ लिटर वाला एरिया जहाँ पर वो न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट है। जैसे कि आयरन है वो पुरानी लीफ से खींच करके नई लीफ की तरफ मूव कर देगी, तो धीरे धीरे पुरानी लीफ की जो न्यूट्रिएंट वाली जो कंडीशन है वो कम हो जाती है, वहाँ पर इतने मिनरल्स नहीं रहते हैं, जिससे अगर लीफ नीचे गिर जाएगी झड़ के तो प्लांट को जो न्यूट्रिएंट की जो एब्जॉर्ब करने से नीचे से ले आने में जो मेहनत लगी है वो उतनी बर्बाद नहीं होगी, वेस्टेज नहीं होगी। तो प्लांट इस टाइप से न्यूट्रिएंट की इंटरनल रिसाइकलिंग कर लेते हैं। दूसरा होता है एक्सटर्नल रिसाइकलिंग, जिसका अपने यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एक्सटर्नल क्या, ये पुरानी जो लीफ है वो झड़ जाएंगी तो ज़्यादा नहीं सही, लेकिन कुछ ना कुछ हिस्सा जो न्यूट्रिएंट का है वो सॉइल पे गिरेगा। ये सॉइल में फिर बाद में मिट्टी के साथ, क्योंकि रेनफॉल बहुत ज़्यादा है तो परकुलेट होंगे, ज़मीन में अंदर की साइड चले जाएंगे। जब ये अंदर की साइड चले जाएंगे तो क्या है, मिट्टी में चले गए। फिर यहाँ प्लांट की जो रूट्स हैं वो इसे वापस पानी के साथ एब्जॉर्ब करेंगे और उसे फिर से खींच के लेके आएंगे। तो इस टाइप से ये जो न्यूट्रिएंट है वो गिरे, फिर एब्जॉर्ब हुए, फिर गिरे, फिर एब्जॉर्ब हुए, तो इस टाइप से उनकी साइकिलिंग चलती रहती है। और वो जो मिनरल्स हैं वो इस जो चैन है इससे बाहर नहीं निकल पाते, इसी चैन में ट्रैप हो जाते हैं। तो यह है मिनरल्स रिसाइकलिंग। इसका रिजल्ट क्या होता है, सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो इम्प्रूव हो जाती है, सॉइल थोड़ी लूज भी होती है, क्योंकि ना केवल ये मिनरल्स को रिसाइकल करते हैं बल्कि कुछ न्यू मिनरल्स का फॉर्मेशन भी करेंगे। तो इस टाइप से सॉइल को लूज करेंगे, सॉइल की फर्टिलिटी इंप्रूव करेंगे, सॉइल में जो वाटर परकुलेट हो रहा है उसकी कैपेसिटी जो है उसे भी ये बढ़ा देते हैं। तो ये मिनरल साइकिलिंग का भी एक इम्पैक्ट पड़ता है। थर्ड इम्पैक्ट जो ट्री करते हैं वो क्या करेंगे, इनकी जो रूट्स हैं ट्री की, क्योंकि देखो एक प्लांट तो है नहीं यहाँ, बहुत सारे प्लांट हैं। अब एक प्लांट है, अगर यहाँ पर सॉइल है तो उसके बीच में यहाँ पर पूरा एक फ्रेमवर्क बनाएगा, फिर यहाँ दूसरा प्लांट है उसका अपना फ्रेमवर्क रहेगा, तीसरा प्लांट है उसका अपना फ्रेमवर्क रहेगा। तो यहाँ की मिट्टी में ये प्लांट की जो रूट्स हैं उनका एक इतना स्ट्रॉन्ग एक नेटवर्क बन जाता है, बहुत ही भयंकर वाला। उसका रिजल्ट है कि ये सॉइल को बहुत, एक तो बहुत ही भयंकर मीन्स बहुत ही ज़्यादा लूज कर देते हैं और उसमें हर जगह रूट होती है, उसे बिल्कुल स्ट्रिक्टली बहुत ही मजबूती के साथ पकड़ लेते हैं, जकड़ लेते हैं सॉइल को। उसका रिजल्ट है सॉइल इरोजन जैसी चीज़ें तो पॉसिबल होना पॉसिबल ही नहीं है। फिर क्या है कि वहाँ पर जो लोकल बायोटा है, एनिमल है, प्लांट है, इनको एक टाइप से सॉइल जो है वो और सपोर्ट दे देती है। तो तीसरा ये जो इंटरलॉकिंग रूट सिस्टम है इसका इम्पैक्ट पड़ता है। ये रेन जो रन ऑफ है, वाटर रन ऑफ है, उसे होने नहीं देता है। और परकुलेशन, क्योंकि सॉइल को लूज कर देगा तो सॉइल एक टाइप से छन्नी यानी कि अपने फिल्टर की तरह काम करने लगती है और वाटर जो ऊपर से आ रहा है वो इजीली परकुलेट हो जाता है, ज़मीन के अंदर जाने लगता है। तो इस टाइप से उसे लूज कर देता है। तो बेसिकली ये तीन मेन फैक्टर है जिसके थ्रू अपने जो Forest है वो लोकल के जो फैक्टर्स हैं उन्हें चेंज करेगा। फिर एक एक करके इन फैक्टर को देख लेते हैं। जैसे सबसे पहले अपन ले लेते हैं इन्वायरमेंटल फैक्टर। इन्वायरमेंटल फैक्टर में क्या आएगा, जैसे विंड। अब अगर कहीं साइक्लोन आ रहा है, साइक्लोन की जो एयर जो Forest के ऊपर से चली गई वो तो चली गई, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाली, लेकिन जो विंड Forest में इंटर कर गई उसकी स्पीड तो ऑलमोस्ट चली ही जाती है। डिपेंड करता है कि Forest कैसा है। यूजुअली अगर Forest जैसे यहाँ पिक्चर में इस टाइप का है तो लगभग वो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट जो विंड की स्पीड है वो गिरा देता है। लेकिन अगर राजस्थान जैसी कंडीशन है जहाँ पर स्कैटर्ड ट्री है, मीन्स सेमी एरिड कंडीशन है, तो वहाँ पर लगभग ट्वेंटी थर्टी परसेंट तक जो विंड की वेलोसिटी है वो ये गिरा देते हैं। ह्यूमिडिटी की बात की जाए, आपको पता है कि प्लांट जो है वो एवापोरेशन करते हैं, वाटर का एवापोरेशन करेंगे, तो वहाँ पर जो एयर है उसमें ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, ट्वेंटी परसेंट तक पहुँच जाती है। डिपेंड करता है वेजिटेशन कैसी है, लगभग फिफ्टीन से ट्वेंटी तक पहुँच जाती है आराम से।
ज़्यादा ह्यूमिडिटी का मतलब ये होता है कि वहाँ पर लोकल जो है टेम्परेचर डाउन रहेगा और पॉसिबल हुआ तो शाम को चार बजे तक अक्सर फॉरेस्ट एरिया में रेनफॉल हो जाती है। क्योंकि ये जो फॉरेस्ट है, देखो आज के टाइम के फॉरेस्ट प्लेन एरिया में तो है नहीं, ज़्यादातर माउंटेन रीजन में है। तो माउंटेन में क्या कि इन्होंने यहाँ पर एयर में बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी कर दी, यहाँ पर कोई पहाड़ी हो गई और जैसी ये विंड इस पहाड़ी की तरफ गई कंडेंस हो गई और उसने यहाँ पर रेनफॉल कर दी। तो अक्सर ये जो फॉरेस्ट एरिया वहाँ फोर ओ क्लॉक का अक्सर हो जाता है। तीसरा है टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी बढ़ेगी तो टेम्परेचर वैसे भी गिर रहा है। टेम्परेचर गिरने के पीछे दो तीन और रीज़न है। देखो टेम्परेचर बढ़ता कैसे है, गर्मियों में अपने यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा क्यों होता है? क्योंकि सोलर रेडिएशन गिरता है सरफेस पे, सॉइल सरफेस पे, और वो सॉइल सरफेस को हीट अप करता है और सॉइल सरफेस की हीट से एयर हीट होती है। यानी कि हमारी जो एयर हीट है, जियोग्राफी में भी आपने पढ़ा होगा कि एयर के हीट अप के लिए जो मेन सोर्स है वो अर्थ सरफेस है, ना कि सोलर रेडिएशन। क्योंकि सोलर रेडिएशन एयर को इतना हीट अप नहीं दे पाता जितना अर्थ की सरफेस देती है। अब फॉरेस्ट एरिया में क्या है कि फॉरेस्ट ने पूरी तो अर्थ सरफेस को कवर कर रखा है, ऊपर से जो सोलर रेडिएशन आया उसे पूरा इसने कैच कर लिया, नीचे से भी लॉन्ग वेव रेडिएशन अर्थ ने कोई इमिट कर दिया, कर भी दिया गलती से, तो उसे भी इसने पकड़ लिया, तो एयर को हीट तो मिलने वाली है नहीं, तो एयर टेम्परेचर वहाँ हो जाता है डाउन। अगर फॉर एग्जांपल के लिए अगर आप कभी पहाड़ों में जाओ तो अगर आप कहीं ऐसे देवदार के एरिया में पहुँच जाओ, ट्रेनिंग के टाइम पे पॉसिबल है आपको जब घुमाया जाएगा तो आपको सामने दिख भी नहीं रहा होगा कि यहाँ देवदार का एक पैच है, लेकिन जैसे ही आप उसके पास पहुँचोगे वहाँ पर एक ठंडक सी अनुभव लगता है, ऐसा फील होने लगता है कि यहाँ टेम्परेचर डाउन हो गया, ठंडक हो गई। और ऑब्वियसली वहाँ अगले 400-500 मीटर की रेंज में कहीं ना कहीं देवदार का पैच आपको मिल जाएगा, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इस टाइप की जो है ये मॉइस्चर जो निकाल रहा है एवापोरेशन के थ्रू या रेडिएशन है, उसको इम्पैक्ट वहाँ बहुत ज़्यादा दिख रहा है। एक अपना आता है फ्रॉस्ट वाली कंडीशन या ग्लोबल वार्मिंग है वगैरह, तो इन्हें समझ सकते हो कि ग्रीन हाउस गैस का जो इमिशन है वो तो फॉरेस्ट फायर में होता है, लेकिन नॉर्मल फॉरेस्ट की तो कोई पॉसिबल बनती नहीं है। अब ये तो रहा अपने इन्वायरमेंटल फैक्टर पे, तो इस पर क्वेश्चन आएंगे आपके, कर लेना एक बार। दूसरा अपना सॉइल फैक्टर पे, सॉइल पे कैसे इफेक्ट करेगा। देखो सॉइल को इसने पूरी तरह से कवर कर दिया है, तो सॉइल को टेम्परेचर बढ़ने वाला था सोलर रेडिएशन से, वो यहाँ पहुँचने नहीं दे रहा, तो टेम्परेचर गिरा देगा। लॉन्ग वेव रेडिएशन जो इसने निकाला उसे भी एब्जॉर्ब कर लिया, तो यानी कि सॉइल को क्या है, एक टाइप से जो अपनी सॉइल सरफेस था उसके ऊपर इसने मल्चिंग कर दी, यानी कि एक टाइप से ऊपर कवर चढ़ा दिया। तो सॉइल का टेम्परेचर ये बढ़ने तो देता नहीं है और एक लिमिट से नीचे गिरने भी नहीं देता, क्योंकि ये जो लॉन्ग वेव रेडिएशन है उसे भी वहीं पर ब्लॉक कर देता, उसे भी छोड़ने देता नहीं है। तो सॉइल टेम्परेचर को मेंटेन कर देता है ये। दूसरा है मॉइस्चर, सॉइल मॉइस्चर दर रहती है यहाँ पर। देखो यहाँ वाटर की पूरी साइकिल चल रही है, ज़्यादा पेड़ है तो ऑब्वियसली ये ज़मीन से बिल्कुल पानी को पंप कर रहे हैं एयर में, एक, एक नॉर्मल प्लांट की ले लो, जैसे एक ट्री ले लो, एक ट्री यूजुअली 10 से 20 लीटर पानी को पंप कर रहा है पर डे। अब यहाँ पर हज़ारों पेड़ हैं तो सोचो गैलन में पूरा मिलियन ऑफ गैलन वाटर जो एक फॉरेस्ट है वो एयर में सीधा सीधा पंप कर रहा है। तो इसके हिसाब से तो ज़मीन में पानी की कमी होनी चाहिए, लेकिन हो क्या रहा है कि इसने जो यहाँ पानी पंप किया वो शाम को 4-5 बजे तक वापस रेनफॉल में यहाँ वापस आ गया। तो इस टाइप से हुआ क्या कि ये एक लोकल जो रेनफॉल वाला जो पैटर्न बन गया, तो एक बल्क में जो वाटर है वो इसी वेदर में फंसा रह जाता है, इसी साइकिल में वो फंसा रह जाता है। वो ऐसा नहीं है कि रन ऑफ हो करके बह करके समुद्र में वापस मिल गया। इनका जो वाटर है वो तो यहाँ पर ट्रैप हो ही गया। इसके अलावा जब मानसून आता है वो भी थोड़ा बहुत अपना जो वाटर दे के जाता है, तो वो यहाँ बल्क में एक जो वाटर है वो यहीं साइकिल होता रहता है, कंटिन्यू साइकिल होता रहता है। इस वजह से जहाँ भी फॉरेस्ट बहुत बड़े फॉरेस्ट होते हैं उनका जो वाटर टेबल है वो बहुत ज़्यादा हाई होती है। क्यों? क्योंकि जो फॉरेस्ट है वो एक टाइप से जो बाहर से भी जो रेनफॉल आ रही है उसे भी जो बाहर से मानसून के थ्रू जो मॉइस्चर आ रही है उसे भी वहीं पकड़ के रखता है। वो अपनी कैपेसिटी से ज़्यादा वाटर को होल्ड कर लेता है, क्योंकि जो कैपेसिटी है सॉइल की वो तो सॉइल में है ही है, रिमेनिंग जो एटमॉस्फेयर में जो एक स्यूडो जो कैपेसिटी डेवलप हो रही है वो साइकिल के थ्रू वो भी एक काफ़ी अच्छा मात्रा में सॉइल को ये जो वाटर है उसे होल्ड कर लेता है। तीसरा सॉइल स्ट्रक्चर, सॉइल की कंपोजिशन, तो ऑब्वियसली इतनी सारी जो रूट्स हैं प्लांट की वो उसे बिल्कुल छलनी कर रही हैं, उसमें जो है सॉइल को लूज करके उसमें सॉइल की जो ऊपर से रेनफॉल हो रही है, हैवी रेनफॉल, वो उसमें परकुलेशन कर रही है। ऊपर से जो मिनरल्स हैं, जैसे ये सॉइल सरफेस हो गई, ऊपर से जो मिनरल्स है वो कंटिन्यू नीचे की तरफ परकुलेट हो रहा है, परकुलेशन हो रहा है, इन्फिल्ट्रेशन और परकुलेशन, तो ये सॉइल के साथ तो मिक्सअप होगा। सॉइल में जो रॉक होंगे उन्हें पूरी तरह से ब्रेक कर देंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं उनके कंपोजिशन में ये फ़र्क आएंगे। सॉइल टाइप को पढ़ोगे तो जब आप लेटेराइट सॉइल पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा कि हाँ कंपोजिशन में चेंज होती है। धीरे धीरे जो डिफरेंट विंग्स हैं या डिफरेंट सब सब्जेक्ट हैं इसके जो Forestry के, वो एक दूसरे से फिर बाद में आपको इंटरलिंक होने लगेंगे। बायोटिक प्रॉपर्टी के साथ क्या होगा, अगर एक प्लेन एरिया है तो वहाँ पर कोई ज़िंदा नहीं रहने वाला, जबकि ऐसी फॉरेस्ट में क्या है कि सॉइल में दुनिया भर के बैक्टीरिया, फंजाई, लाइकन, दुनिया भर की चीज़ें मिल जाती हैं, क्योंकि सबको ये पेड़ है ये भी पत्तियां झड़ाएगा, पत्तियां कहाँ जाएंगी, सरफेस पे, तो अच्छा खासा ऑर्गेनिक मैटर वहाँ इकट्ठा हो रहा है। हालांकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है और ऑर्गेनिज्म बहुत ज़्यादा एक्टिव है, तो वहाँ ऑर्गेनिक मैटर गिरने के तुरंत बाद बहुत ही रैपिडली डिकम्पोज हो जाता है, तो वहाँ ह्यूमस ज़्यादा होता है लेकिन ऑर्गेनिक मैटर कम मिलेगा।
तो इस टाइप से ये जो फॉरेस्ट है वो सॉइल पे इम्पैक्ट दे रहा है। अब यहाँ एक अपना आता है हाइड्रोलॉजी, यानी कि वाटर साइकिल। वाटर साइकिल को तो अपन समझ चुके हैं फोर ओ क्लॉक वाले मुद्दे पर, लेकिन उससे रिलेटेड कुछ टर्मिनोलॉजी है, जैसे कि इंटरसेप्शन है, स्टेम फ्लो है, परकुलेशन वगैरह है, इन्हें देखते हैं। पहला आता है टर्म इंटरसेप्शन। इंटरसेप्शन का मतलब क्या, किसी को पकड़ लेना, इंटरसेप्ट करना। तो जैसे ही ऊपर से रेनफॉल हो रही है, अगर ये ट्री की क्राउन ये है, आपने कई बार देखा होगा बारिश के टाइम पे लोग पेड़ों के नीचे खड़े हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर वो गीले नहीं होते हैं। रीज़न, जो वाटर ऊपर से गिर रहा है उसे ट्री के जो कैनोपी है वो इंटरसेप्ट कर लेती है। सेकंड थिंग, आपने ये भी देखा होगा कि पेड़ों में अगर आप पेड़ के नीचे खड़े रहोगे तो कुछ देर बाद उसका जो मैन स्टेम को फॉलो करते हुए पानी नीचे उतरने लगता है। ऐसा क्यों होता है? यूजुअली हमारे जो ट्री होते हैं उनकी जो मैन स्टेम है या जिसे मैन बोल बोलते हैं, उससे जो ब्रांचेज हैं वो 45 डिग्री पे निकलती है। यानी कि अगर इस ब्रांच पे पानी आएगा तो वो सीधा सीधा डायरेक्ट इधर न टपक के इसके नीचे के थ्रू इधर नीचे आएगा, ठीक है। वैसे ही इसके साथ होगा। और इसकी ब्रांच की फिर जो ट्विक्स हैं, सब ब्रांचेज है, उनके साथ भी यही एंकल वाला है। तो जब ये इंटरसेप्ट करेगा यहाँ पर पानी, तो वो धीरे धीरे करके पानी पूरा मैन स्टेम पे आ जाएगा और यहाँ से निकलने लगता है। तो इंटरसेप्शन का मतलब उसे पकड़ना, बीच में पकड़ लिया इन्होंने, ज़मीन पर आने से पहले ही इंटरसेप्ट कर लिया। फॉरेस्ट के साथ एक कैरेक्टर और ये है कि इनके जो रेनफॉल गिरती है, लगभग 20 से 25% रेनफॉल को ये कभी ज़मीन पे पहुंचने ही नहीं देते हैं, क्योंकि ऊपर से जो भी रेनफॉल हुई इनके ऊपर, इन्होंने मेजोरिटी में उसे इंटरसेप्ट कर लिया। जो पत्तियां हैं सूखी थी उनके ऊपर जब पानी डाल दोगे तो वो गीली हो जाएंगी। गीली है मतलब सरफेस पे मॉइस्चर है जो हाइड्रोफोबिक, वहाँ पर वो पानी के थ्रू से जुड़ गई, एक टाइप से गीली है मतलब वहाँ पर वाटर के मॉलिक्यूल अटैच हो गए। तो इस टाइप से एक ह्यूज अमाउंट में ये पत्तियाँ गीली होकर के, ब्रांचेज गीली होकर के, ये कैनोपी पर ही एक बल्क अमाउंट में जो वाटर है वो यहीं पे ट्रैप हो जाता है। और जैसे ही फिर कुछ टाइम बाद रेनफॉल बंद होगी, ये इवेपोरेशन के थ्रू वापस एयर में पहुंच जाएंगे। इस टाइप से एक जो इंटरसेप्शन जो है वो बल्क अमाउंट में जो है लगभग जैसे 15 से 20% का एक एवरेज आइडिया है डाटा जो है कि जो मॉइस्चर है वो ज़मीन पे पहुंच ही नहीं पाती, एयर से ऊपर से बरसात हुई, पेड़ों ने कैच किया और वापस स्काई में भेज दिया, आसमान में वापस भेज दिया। तो ये इंटरसेप्शन इस टाइप से चलता रहता है। दूसरा टर्म है स्टेम फ्लो। स्टेम फ्लो क्या है कि ये जो स्टेम के थ्रू ये वाटर जो बह रहा था, जो इंटरसेप्ट वाला जो नीचे आ रहा था, जो डायरेक्ट सीधे ना आकर के स्टेम को पकड़ के जो नीचे उतर रहा था, इसे बोलते हैं स्टेम फ्लो। इसे भी मेजर कर लिया जाता है कि एवरेज स्टेम फ्लो की क्या रेट है। एक ऐसा पाइप लगा देते हैं इसके चारों तरफ और उसमें मेजर कर लेते हैं। थर्ड आता है अपना परकुलेशन और इंटरसेप्शन, ये इनफिल्ट्रेशन और परकुलेशन, ये दोनों टर्म को ध्यान रखो।
ज़्यादा केवल टर्म याद रखो, ज़्यादा कुछ आने वाले नहीं है, एमसीक्यू वगैरह के टाइप के एग्जाम में आते हैं। ये जो वाटर आया अपना ऊपर से, जब ये ज़मीन के अंदर कहीं ना कहीं ज़मीन के अंदर इंटर करेगा, तो जब इसकी ज़मीन में एंट्री होती है, यानी कि इसे सरफेस ले लो, ये एयर है, ये सॉइल है, ये वाटर के इस एंट्री जो है उसको बोलते हैं इनफिल्ट्रेशन। और एक बार इंटर कर गए तो फिर जो वाटर में ये सॉइल है अपनी, उसकी जो कैपिलरी है उसके थ्रू वाटर का डाउनवर्ड जो मूवमेंट होता है उसको बोलते हैं परकुलेशन। और जो वाटर परकुलेट नहीं हो पाया वो क्या सरफेस में बहने लगता है, सरफेस पे ही बहने लगता है इस टाइप का ऊपर सुपरफिशियली, उसको बोलते हैं रन ऑफ, मतलब जो दौड़ रहा है रन ऑफ। तो यहाँ पर ये जो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल है इसमें ये एक टर्म को याद रखना है, इस टाइप का जो ग्राफ है उसको थोड़ा ध्यान से देख लें, जिससे बनाने के काम में आ जाता है। ये चीज़ें समझ ही लिए। एक कभी कभार थोड़ा बहुत दिक्कत आ जाती है कि एक फॉरेस्ट वेजिटेशन है और दूसरी साइड एग्रीकल्चर वेजिटेशन है, इनके बीच में क्या डिफरेंस हो जाता है, तो उसमें बस थोड़ा बहुत कभी पुराने हैं 95 और 98 के आसपास इस टाइप के क्वेश्चन आए हुए हैं, तो इसलिए यहाँ पर थोड़ा डिस्कस कर सकते हो कि एक नॉर्मल सपोज 100% रेनफॉल इधर भी है, 100% प्रेसिपिटेशन यानी कि रेनफॉल इधर भी हो रही है। अब यहाँ पर सबसे पहले तो ये इंटरसेप्शन ही लगभग 25% होता है, जो मॉइस्चर यहाँ गिरी ऊपर ही ऊपर इन्हें पकड़ लिया और एवापोरेशन के थ्रू वापस भेज दिया, तो यहाँ जहाँ इंटरसेप्शन 25% है यहाँ लगभग 15% के आसपास हो पाता है। दूसरा, यहाँ पर जो लैंड सरफेस है, क्योंकि फॉरेस्ट है वो रन ऑफ होने नहीं देते हैं, तो यहाँ परकुलेशन बहुत ज़्यादा है, जबकि यहाँ पर जो अपनी ज़मीन है, जो प्लेन एरिया है, वहाँ पर परकुलेशन बहुत कम हो पाता है। लगभग जैसे शायद यहाँ पर 25% लिखा हुआ है, कंफर्म नहीं है क्या डाटा है इसका। यहाँ परकुलेशन ज़्यादा है और यहाँ जो रन ऑफ है वो बहुत ही कम है, लगभग रन ऑफ जो है, सरफेस रन ऑफ है वो 5 से 10% होता है, जबकि यहाँ लगभग 25% 30% तक इसमें हो जाता है। तो इस टाइप से एक फॉरेस्ट एरिया और एक जो एरेबल यानी कि नॉन फॉरेस्ट एरिया के बीच का जब कहीं डिफरेंस आ जाए इस टाइप के हाइड्रोलॉजिकल साइकिल में, तो ये बना सकते हो। दूसरा एक टाइप का क्वेश्चन आ जाता है कि कोई एरिया है जिसमें फॉरेस्ट था, बाद में आपने उसे डिफॉरेस्ट कर दिया, तो उसकी हाइड्रोलॉजिकल साइकिल में क्या फ़र्क पड़ेगा, या उसे कभी-कभी सॉइल इरोजन से जो-, जोड़ देते हैं, तो उसे आप कैसे समझ सकते हो कि अगर कहीं फॉरेस्ट था तो परकुलेशन ज़्यादा था। जैसे माउंटेन रीजन है वहाँ पर हमें फॉरेस्ट की क्यों ज़रूरत है, क्योंकि जो भी वेजिट जो भी रेनफॉल हो रही है, ये जो फॉरेस्ट हैं वो उसे ट्रैप कर लेते हैं, एक टाइप से रिजर्वायर का काम करते हैं। फिर वहाँ से जो, जो वाटर है वो धीरे धीरे फिल्टर होके आता रहता है, जिसका रिजल्ट होता है कि एक तो हिमालय रीजन में ज़्यादा रन ऑफ नहीं हो पाता है, तो सॉइल इरोजन की चक्कर नहीं पड़ता है। दूसरा जो डाउन साइड है, जैसे यूपी बिहार है, जो अपनी पेरिनियल रिवर्स है, उन्हें परमानेंट मॉइस्चर मिलती रहती है। अब अगर हम पूरे हिमालय के पेड़ों को काट दें तो क्या होगा, सीधी सी बात है, पेड़ काट दोगे तो जो रेनफॉल हो रही है वो एकदम टोरेंशियल होगी, एकदम रेनफॉल होगी, और उसका रिजल्ट क्या होगा, बारिश के टाइम पे बाढ़ आ जाएगी, नीचे वालों के यूपी बिहार वाले आधे बह जाएंगे। और फिर जो हमारी पेरिनियल रिवर्स हैं वो पेरिनियल नहीं रहेंगी, वो बारिश के टाइम पे तो मॉइस्चर दे देंगी और गर्मियों के टाइम पे सूख जाएंगी, क्योंकि ग्लेशियर हैं वो मेल्ट होंगे लेकिन उनकी भी एक अपनी लिमिटेशन है। ये फॉरेस्ट एक बहुत बड़ा एक टैंकर का काम करती है, उसे ट्रैप कर लेते हैं और लोकल मानसून ये बना देते हैं, तो उससे एक साइकिल बनी रहती है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो उससे लिंकेज है। फिर इससे रिलेटेड अपने जो क्वेश्चंस हैं इस चैप्टर से उन्हें देख लेते हैं, थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेते हैं तीन क्वेश्चन को, रिमेनिंग को आप कर सकते हो। जैसे यहाँ पर एक क्वेश्चन आया था 2000 में कि do forest influence the rainfall, कि क्या हमारे जो फॉरेस्ट हैं वो रेनफॉल को इन्फ्लुएंस करते हैं, इफ़ सो हाउ, कैसे करते हैं। थोड़ा ही छोटा ही सा क्वेश्चन है, आप इसे आप क्या लिख सकते हो कि देखो फॉरेस्ट है, इसमें एक तो अपना इवापोरेशन वाला साइकिल बनाते हो जो फोर ओ क्लॉक की रेनफॉल की बात कर रहा है कि भाई हाई एवापोरेशन होता है तो भाई लोकल रेनफॉल जो एक माइक्रो क्लाइमेट बना के ये लगभग चार बजे कर ही देते हैं। तो एक तो कुछ पॉइंट इस पे मुद्दे पे डाल दो। दूसरा क्या कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं कि भाई उनका इंटरसेप्शन बहुत ज़्यादा होता है, फिर वो एवापोरेशन करेंगे तो water do not come to surface, थोड़ा बहुत उस पर लिख सकते हो। तीसरा रन ऑफ होने नहीं देते हैं, ज़मीन में है तो एक टाइप से ज़मीन से गया, तो ये जो है एक नॉर्मल के कंपेयर में, एक प्लेन सरफेस के कंपेयर में फॉरेस्ट कैसे रेनफॉल को इन्फ्लुएंस कर रहा है फॉर लोकल वेदर लोकल करके, और मॉइस्चर जो है उसे एक जगह स्टोर करके कैसे इन्फ्लुएंस कर रहा है, उसी के आसपास अपना ये आंसर लिखना था। तो इसे ट्राई करो एक बार लिखने की किस टाइप से लिखते हैं, फिर सॉल्यूशन में इसे एक बार और देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था इस टाइप के critically comment on recycling of nutrient in forest, natural forest, या ये फॉरेस्ट की जो है उसका न्यूट्री रिसाइकलिंग पे बोला गया। फिर एक क्वेश्चन आया था इलेवन में जिसमें ये न्यूट्रिएंट रिसाइकलिंग पे ही था, बट इसने क्या किया, तीन चीज़ों को ले लिया, एक फॉरेस्ट है, दूसरा एग्रो Forestry और तीसरा नॉर्मल एग्रीकल्चर फील्ड है, एग्रीकल्चर फील्ड है। तीनों को कंपेयर किया। यहाँ पर लिंक क्वेश्चन है, एग्रो Forestry में भी इसको डिस्कस करेंगे। यहाँ पर बस केवल इतना बता सकते हैं कि जैसे फॉरेस्ट है वहाँ एक टाइप से क्लोज सिस्टम है, न्यूट्रिएंट जो है जो अभी तक हमने डिस्कस किया है एग्रो इसमें फॉरेस्ट में कि न्यूट्रिएंट की दो साइकिलिंग हो गई, एक इंटरनल होगी दूसरी एक्सटर्नल होगी, और जो दोनों ही को ले लो इंटरनल एक्सटर्नल को, तो वो कैसी है, क्लोज है। क्लोज मतलब जो भी यहाँ से गिर रहा है वो पूरा का पूरा टैप हो जाता है, यहाँ पर कुछ बचता नहीं है। और अगर सपोज परकुलेट हो गया और इस वेजिटेशन ने उसे एब्जॉर्ब नहीं कर पाया तो यहाँ पर कोई दूसरा पेड़ खड़ा होगा और उसकी जो रूट्स है वो और डीप में होगी, तो ये अगर इससे बच गया, इसकी रूट से बच गया तो किसी दूसरे की रूट में पकड़ लिया जाएगा, क्योंकि रूट के भी यहाँ नीचे चार पांच फ्रेमवर्क बन जाते हैं फॉरेस्ट एरिया में, तो वहाँ न्यूट्रिएंट का परकुलेट हो गए बचना इम्पॉसिबल होता है। तो यहाँ जो फॉरेस्ट एरिया है वहाँ पर जो न्यूट्रिएंट साइकिल है वो क्लोज टाइप की होती है।
जबकि एग्रीकल्चर फील्ड की बात की जाए तो ये इनकी एक टाइप से ओपन है। ओपन मतलब आपने अगर वीट की कल्टीवेशन कर रखा है, यहाँ पर आपकी ग्रासेस लग रखी है और इसकी ये रूट जोन है, ये ग्रासेस है, इसकी ये रूट जोन है। अब अगर कोई न्यूट्रिएंट है यहाँ से अगर इस रूट जोन से बच गया और वो नीचे चला गया तो फिर कोई उसे पकड़ने वाला नहीं है, वो तो गया, मतलब इस साइकिल से बाहर हो गया, वो आउट हो गया, वो तो नीचे चला जाएगा। तीस मीटर चालीस मीटर जो भी पर्कुलेशन से गया वो चला जाएगा। जबकि Forest में क्या होता है कि जड़ें जो है वो सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी मीटर डेप्थ तक होती है, तो न्यूट्रिएंट कहाँ तक बचेगा। तो Forest में जहाँ क्लोज सिस्टम है, क्लोज है, वहीं एग्रीकल्चर में है ओपन, और एग्रो Forestry इनके बीच में आता है, उसमें क्लोज एंड लीकी, लीकी दोनों बोलते हैं, लीकी के वाई होगा शायद। तो क्लोज एंड लीकी, लीकी मतलब लीकेज यानी कि ओपन टाइप का। तो एग्रो Forestry में क्लोज एंड लीकी का मिक्सअप होगा, दोनों के बीच का कंडीशन है। तो ये न्यूट्रिएंट साइकिलिंग के मुद्दे पे क्वेश्चन थे, इसे थोड़ा समझो, इसे थोड़ा इवेल्युएट करो और एग्रो Forestry में इस चीज़ को और डिटेल में पढ़ेंगे, बस इस चीज़ को समझो एक्चुअल में। एक और आया था क्वेश्चन कि Forest has moderating influence on soil and air temperature, इसे ब्रैकेट बंद कर लेना। सॉइल और एयर टेम्परेचर की बात की तो Forest जो है वो सॉइल और एयर के टेम्परेचर को कैसे इन्फ्लुएंस कर रहा है। अब जैसे एयर के टेम्परेचर की बात की जाए, दोनों को है, तो पहले ऐसे क्वेश्चन को अगर लिखना है तो क्या करेंगे, सबसे पहले तो उसका इंट्रो वगैरह लिख लेंगे थोड़ा बहुत कि Forest ये है वो है फलाना ढिमका है हमारा ये करता है, लिख लिया दो चार लाइन में बस बहुत है। फिर अपना जो पूछा गया है मेन मुद्दे पे आ जाओ, इसे दो लाइन से ज़्यादा नहीं हो, दो या तीन हार्डली। फिर अपना है एयर टेम्परेचर पर कैसे इन्फ्लुएंस करती है। देखो एक तो ये बहुत ह्यूज इवापोरेशन कर रहा है, दूसरा जो थर्मल रेडिएशन ऊपर से आ रहा है उसे सरफेस तक पहुंचने नहीं दे रहा, तो Forest वेजिटेशन ही पूरी एब्जॉर्ब कर लेती है। तो जो एयर टेम्परेचर है वो मेनली किससे होता है, सरफेस की रेडिएशन से। सरफेस जो है, अर्थ सरफेस है, वो हीटअप करके सॉइल, ये जो है सॉइल सरफेस है वो हीटअप करके एयर को गर्म करती है। अब जब यहाँ पर कुछ ऐसी कंडीशन बचती नहीं है तो एयर हीटअप, एयर का जो मेन हीट सोर्स जो अर्थ है वो पूरी कवर है, तो एयर को नीचे से हीट मिलती नहीं है और ऊपर से ये इवेपोरेशन बहुत ज़्यादा कर देते हैं, तो एयर टेम्परेचर पर सीधा सीधा इन्फ्लुएंस जो है वो समझ में आ जाता है। दूसरा अगर सॉइल टेम्परेचर की बात की जाए तो यहाँ से वही बात आती है कि सॉइल टेम्परेचर क्यों नहीं बढ़ पा रहा, क्योंकि ऊपर का रेडिएशन कुछ आ नहीं रहा है, और अगर नीचे से का रेडिएशन जो लॉन्ग वेव रेडिएशन है उसे सॉइल अगर एमिट करके उसे निकाल के अगर ठंडा भी होना चाहे तो ये नहीं होने देते हैं, क्योंकि ये सॉइल है उसके ऊपर इन्हें वेजिटेशन ने एक टाइप से चादर ओढ़ रखी है, कवर कर दिया, ब्लैंकेट कर रखा है, तो यहाँ से जो लॉन्ग वेव रेडिएशन सॉइल के जो निकल रहे थे वो भी नहीं निकल पाते हैं। तो एक टाइप से जो रेडिएशन है उसको मैनिपुलेट कर देते हैं। ऊपर से रेनफॉल वगैरह है, लीफ लिटर है, ये पूरा मिला करके ब्लैंकेट को और स्ट्रॉन्ग कर देते हैं, ऊपर से आने नहीं दे रहा है, नीचे से निकलने नहीं दे रहा है, तो टेम्परेचर जो है वो भी होमोजीनस कंडीशन पहुंचा देते हैं इसकी सॉइल के। तो ये सारे मुद्दे हैं, इन्हें डिस्कस कर लेना।
और नेक्स्ट बचते हैं इसके कुछ बचे हुए क्वेश्चन हैं कि justify the statement forest substantially check soil erosion, control run off वगैरह वगैरह है, सॉइल के रोल वगैरह है, या इसके डिफॉरेस्टेशन का इकोलॉजिकल क्या इम्पैक्ट होता है। तो इसको हम यहाँ पर एक स्लाइड में देख चुके हैं इसे कि जैसे ये नॉर्मल था उसका डिफॉरेस्टेशन पे क्या इम्पैक्ट है। तो इम्पैक्ट वगैरह इस टाइप के लिखने हैं तो किसमें लिख सकते हैं हम उसके, एक तो इकोलॉजिकल इम्पैक्ट यानी कि वहाँ के लोकल की इकोलॉजी है उस पर क्या इम्पैक्ट पड़ा, हाइड्रोलॉजिकल इम्पैक्ट, ठीक है, और तीसरा है हाइड्रोलॉजी में वाटर वगैरह साइकिल पे किस टाइप पे पड़ा, लोकल की इकोलॉजी पे कैसे पड़ गया, सॉइल वाला है इम्पैक्ट तो उस पर सॉइल एडेफिक या एडेफोलॉजी वगैरह उस पर इम्पैक्ट देख लो, और फिर हमारी इकोनॉमी पे कैसे इम्पैक्ट पड़ा उसको ऐसे चार पांच करके अपना आराम से आधे एक पेज भर जाता है। यहाँ पर अपना ये जो चैप्टर था influence of forest over their environment ये कंप्लीट हो जाता है। अगर इसमें कोई कन्फ्यूजन है तो आप पूछ सकते हैं। अपना वैल्यूएबल टाइम देने के लिए थैंक यू।